हाँ जी, तो आज के इस क्लास में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज हम यहाँ पे बात करेंगे इंग्लिश के बारे में और आज हम लोग देखेंगे इंग्लिश के प्रोज के चैप्टर नंबर सेवन के बारे में, a child is born chapter को हम लोग समझने वाले हैं, है ना। यानी हम लोग जो है ना a child is born chapter के Line By Line Explanation को देखेंगे, यानी पूरे चैप्टर आपको बहुत अच्छे से आज के इस क्लास में समझ में आ जाने वाली है। कंप्लीट चैप्टर के जो है ना Line By Line को जब देखेंगे तो उसका एक एक मीनिंग आपको बतलाते हुए चलेंगे ताकि आपको कहीं से कोई दिक्कत ना रह जाए, ये चैप्टर आपको बेहतरीन समझ में आए, है ना। आप जानते होंगे इस चैप्टर से काफ़ी सारे प्रश्न आपके बोर्ड परीक्षा में आते हैं, लेकिन ये चैप्टर कहीं ना कहीं आपको टफ लगती होगी, लेकिन इस क्लास को देखने के बाद यकीन करिए कि आपको ये चैप्टर बहुत ही आ, मतलब इजी हो जाएगा, आसान हो जाएगा और हर चीज़ आपके समझ में आ जाएगी, ठीक है। तो हम लोग अब यहाँ पे आ, जो है ना चैप्टर की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले देखो लेखक के बारे में जानेंगे, भाई इस चैप्टर को लिखे कौन है, और उसके बाद इस चैप्टर के complete line by line explanation पे हम लोग चलेंगे। तो सबसे पहले जब चैप्टर की शुरुआत करें इससे पहले ना आप अपने मन से वो इंग्लिश वाला डर को दूर कर दो कि नहीं समझ में आएगा, ऐसा कोई बात है ही नहीं। शुरुआत से आप देखते आएंगे चैप्टर वन से लेके अभी तक आपको हर एक चैप्टर अच्छे से डिटेल में समझाते हुए आए हैं और कुछ उसी अंदाज में उसी तरीके से आपको इस बार भी अच्छे से ये चैप्टर पूरे कंप्लीट करवा देंगे और ये चैप्टर भी आपका बहुत पसंदीदा चैप्टर बन जाएगी। तो अब आप क्या करो, आप हमें जो है ना मतलब अपना एक से डेढ़ घंटे हमें दे दो कंप्लीट, और हम आपको ये एक से डेढ़ घंटे में आपको कंप्लीट पूरा चैप्टर अच्छे से समझा देंगे और आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगी, ठीक है। तो चलो हम लोग शुरुआत करते हैं और सबसे पहले देखो लेखक के बारे में जानेंगे कि भाई इस चैप्टर को लिखे कौन है, है ना। तो देखो हम लोग पढ़ क्या रहे हैं, हम लोग पढ़ रहे हैं प्रोज का चैप्टर नंबर सेवन। इससे पहले छः तक चैप्टर एक से लेकर छः तक वो सभी पढ़ा दिए हैं, आप देख लीजिएगा, नीचे प्लेलिस्ट का लिंक दिया हुआ है। चैप्टर का नाम है a child is born. A child is born का मतलब क्या होता है? A child is born का मतलब होगा एक बच्चे, है ना, एक, ठीक है, क्या होगा, एक बच्चे का जन्म, एक बच्चे का जन्म, है ना, एक बच्चे का जन्म। यानी अपने लोगों को क्या लग रहा है कि a child is born जो है एक जो ऐसे है, ये बेसिकली इसमें क्या बात किया गया है, एक बच्चे के जन्म के बारे में, है ना, एक बच्चे का जो जन्म होता होगा, कुछ I think ऐसा ही कुछ लग रहा है ना। अभी देखो हम लोग स्टोरी नहीं जानते, ठीक है, हम जानते हैं लेकिन आप नहीं जानते हो, तो ऐसा मान के चलते हैं कि हम भी नहीं जानते, ठीक है। तो ऐसा समझो कि ऐसा नहीं लग रहा है अपने लोगों को कि एक बच्चे के जन्म के बारे में यहाँ पे पूरा चीज़ होगा कि बच्चे का जन्म किस प्रकार से होती है, उस समय घर में क्या कैसा माहौल रहता है, उस सब चीज़ों के बारे में होगा। हाँ जी, तो कुछ वैसा ही है और हम लोग इसी के बारे में पढ़ेंगे। तो देखो a child is born जो चैप्टर है, सबसे पहले अगर मान लो कोई राह चलता इंसान पूछ दे कि बाबू तुम a child is born chapter तो पढ़ रहे हो, लेकिन ये तो हमें बताओ कि इसको लिखे कौन है, तो उसको एकदम जवाब देना है कि देखो ये भी हमको पता है कि Germaine Greer जी लिखे हैं इस चैप्टर को, पता है ये Germaine Greer जी हैं और ये अभी भी जीवित है। हो सकता है आप इस वीडियो को दो तीन चार साल बाद देख रहे हो, तब का परिस्थिति जो भी हो, तब तक ये रहे ना रहे हमें कुछ नहीं पता, लेकिन अभी के लिए ये जीवित हैं और हम लोग के लिए बहुत अच्छी बात है, है ना, कि Germaine Greer जी के बारे में हम लोग पढ़ रहे हैं।
इनका जो जन्म होता है वो होता है 29 जनवरी 1939 को, यानी 29 जनवरी उन्नीस सौ उनचालीस को। कहाँ पे? ऑस्ट्रेलिया में। कहाँ पे? ऑस्ट्रेलिया में इनका जन्म होता है। Germaine Greer was a famous Australian writer. और जर्मन ग्रीर जो है ना एक बहुत ही प्रसिद्ध ऑस्ट्रेलियन राइटर हैं। ऑस्ट्रेलिया के, ऑस्ट्रेलिया के ना ये बहुत ही ज़्यादा फेमस प्रसिद्ध लेखिका हैं, ठीक है। तो इनके बारे में हम लोग तो शॉर्ट में जान लिए, और आपकी मुख्यतः ना कि ये चाइल्ड इज बॉर्न को कौन लिखे और ये जो है जर्मन ग्रीर जी का जन्म और जन्म स्थान कौन सा है, ये आपको बहुत बार ऑब्जेक्टिव में पूछा गया है, ठीक है। तो ऐसे सवाल अगर आपके परीक्षा में आएंगे तो आप निश्चित रूप से उसको अच्छे से कर लोगे। अब हम लोग चलते हैं चैप्टर को अच्छे से पढ़ते हैं, लाइन बाय लाइन अच्छे से पढ़ेंगे। हाँ जी दोस्तों, तो आइए हम लोग पहला पैराग्राफ से स्टार्ट करते हैं और एक एक पैराग्राफ को अच्छे से समझना है। देखो आपको ना यहाँ पे एक एक पैराग्राफ बहुत अच्छे से जब समझाएंगे, हो सकता है शायद से कोई पैराग्राफ में आपको थोड़ी सी दिक्कत हो, तो वहाँ पे जब आप ध्यान से देखोगे ना, उस चीज़ को समझने की कोशिश करोगे तो आपको बहुत आसान हो जाएगा आपके लिए, है ना। और देखो जब कभी दिक्कत हो ना तो कम से कम इतना जरूर ध्यान रखना कि कम से कम उसका हिंदी मीनिंग आप जरूर आपके अपने माइंड में सेट कर लेना। कम से कम अगर आप अभी देखोगे ना इसको, अगर हिंदी मीनिंग भी आपके माइंड में अगर सेट हो जाएगा तो आपके एग्जाम में जो भी प्रश्न आएगा उसका उत्तर कहीं ना कहीं आपके माइंड में रहेगा, उसका उत्तर तो आपको पता रहेगा और उसको थोड़ा बहुत आप इंग्लिश में कन्वर्ट करके लिख सकते हो। इसलिए हर हमेशा कोशिश करना एक एक चीजों को अच्छे से समझते हुए चले, साथ ही साथ इसका हिंदी मीनिंग भी अपने लोग को अच्छे से अपने माइंड में सेट करते चलना है, ठीक है। तो ये टारगेट लेके चलना है। और चलो एक एक पैराग्राफ को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले पहला पैराग्राफ में देखो अपन लोग को क्या बोला जा रहा है। इसमें बोला जा रहा है, ठीक है, पहला पैराग्राफ है, ठीक है, पहला पैराग्राफ का पहला लाइन से क्या स्टार्ट होती है, the way of managing child birth, है ना। चाइल्ड बर्थ का मतलब होता है बच्चे का जन्म। ऑब्वियस सी बात है, चैप्टर का नाम है a child is born, तो सिंपल सी बात है बच्चे के जन्म से संबंधित होगा। तो वही यहाँ पे शुरुआत जो होती है पहला लाइन में ही देखो क्या मिल रहा है, the way of managing child birth, है ना। मतलब बच्चे का जो जन्म होता है, ठीक है, उसको मैनेज जो किया जाता है। मैनेजिंग मतलब क्या होता है पता है, प्रबंधन, ठीक है। प्रबंधन मतलब अच्छे से उसका देख रेख करना, ख्याल रखना, ठीक है। मतलब जब बच्चे के जन्म जो होती है, ठीक है, तो उसका जो प्रबंधन होता है ट्रेडिशनल सोसाइटीज में। ट्रेडिशनल सोसाइटीज पता है किसको कहते हैं? ट्रेडिशनल सोसाइटीज मतलब एक तरीके से पारंपरिक समाजों को, ठीक है, जैसे कि इंडिया हो गया, बांग्लादेश हो गया, ये सब क्या है, ये सब ट्रेडिशनल सोसाइटीज में आती है। मतलब हर हमेशा पुरानी विचारधारा, पुराना ख्यालात, उसको अपनाए हुए कहीं ना कहीं हम लोग रहते हैं। इसलिए अपने लोग के सोसाइटीज को कहा जाता है ट्रेडिशनल सोसाइटीज, है ना। तो वही ट्रेडिशनल सोसाइटीज में बांग्लादेश आ गया, इंडिया आ गया, ठीक है, पाकिस्तान आ गया। लेकिन वही मॉडर्न टेक्नोलॉजी, मतलब मॉडर्न जो है सोसाइटीज किसको कहते हैं, मॉडर्न जो है सोसाइटीज कहते हैं, इंग्लैंड को, अमेरिका को, ठीक है, वहाँ पे लोग बहुत ज़्यादा मॉडर्न हुए रहते हैं, लेकिन अपने लोग बहुत ही ज़्यादा हद तक क्या रहते हैं, ट्रेडिशनल चीज़ों को फॉलो करते हैं, जो हमारे पूर्वजों ने हमें बतलाया है उन सारी चीज़ों पे हम लोग ज़्यादा फोकस करते हैं, ठीक है। अगर देखो डीप नॉलेज सच में अच्छा पढ़ना है, थोड़ा सा डिटेल नॉलेज आपको देंगे, लेकिन आपके लिए वो ज़्यादा सही रहेगा, सुटेबल रहेगी। तो थोड़ा सा आप ना अपना पेशेंस बना के रखो कि भाई एक घंटा हमको इधर उधर नहीं भटकना, एक घंटा प्रॉपरली आप हमें दे दो, पूरा चैप्टर आपका क्लियर हो जाएगी, है ना। तो यहाँ पे बोला जाता है कि जो बच्चे के जन्म का जो है एक तरीके से प्रक्रिया होती है, जो उसका प्रबंधन होता है, ठीक है, वो क्या होती है, बहुत सारी होती है, मैनी होती है और वेरिड होते हैं, मतलब विभिन्न विभिन्न प्रकार के होते हैं, ठीक है। मतलब पारंपरिक समाजों में जो बच्चे के जन्म देने का जो प्रबंधन होता है वो आ, मतलब आ, कई होते हैं और अलग-अलग तरीकों का होता है, है ना। पारंपरिक समाजों में प्रसव यानी बच्चे का जन्म का जो प्रक्रिया होता है, प्रबंधन जो होता है, के तरीके कई प्रकार के हैं, है ना। देयर यूजफुलनेस, है ना, और उसकी उपयोगिता, ये जो है कई प्रकार के मैनेजमेंट किया जाता है, मैनेजिंग किया जाता है। बच्चे का जब जन्म देखोगे, जब बच्चे का जन्म होने वाला रहता है तो बहुत बहुत प्रकार से बहुत सारी चीज़ों को एकत्रित करना, हर चीज़ों का देख रेख करना कि क्या कुछ और चीज़ की जरूरत पड़ सकती है क्या, है ना, तो हर चीज़ों का देख रेख करना, ठीक है, ट्रेडिशनल सोसाइटीज में होती है। देयर यूजफुलनेस और इसकी उपयोगिता इस बात से है कि stems directly from the fact, और इस तथ्य से इसकी उपयोगिता है दैट कि दे आर एक्सेप्टेड कल्चरली, और इस सारे जो है चाइल्ड बर्थ के जो मैनेजिंग, मैनेजिंग जो होता है ना, इसका तरीका जो होता है ना, ये कल्चरली मतलब एक तरीके सांस्कृतिक रूप से एंड कलेक्टिवली यानी सामूहिक रूप से सब लोग अपनाते हैं, है ना। मतलब वही तौर तरीका हर एक लोग वहां के अपनाते हैं, हर एक लोग वही तौर तरीका से गुजरते हैं चाइल्ड बर्थ के दौरान, ठीक है। सो that कि the mother does not have to psychic burden. Psychic burden का मतलब पता है क्या होता है? मानसिक दबाव, है ना, मानसिक बोझ जो होता है, मानसिक दबाव जो होता है उसको कहते हैं साइकिक बर्डन, ठीक है। तो साइकिक बर्डन मां पे ना आए, है ना, टू रीइन्वेंटिंग द प्रोसीजर्स, कि भाई बच्चे का जन्म देने का जो प्रोसीजर हो ना, वो माँ को दोबारा से उसके मन पे ना वो कोई साइकिक बर्डन, मानसिक बोझ ना हो, उसको हर चीज पता ही रहता है, क्योंकि हर लोग, है ना, हर लोग कल्चरली हो, सांस्कृतिक रूप से हो और कलेक्टिवली यानी सामूहिक रूप से हो, हर एक लोग वही तौर तरीका बच्चे के जन्म के समय अपनाते रहते हैं, जिससे क्या होता है कि माँ के मन पे जो होता है ना, दिमाग पे बर्डन नहीं आता है, बोझ नहीं कोई रहता है, उसको पता होता है कि भाई वो क्या चीज, क्या क्या स्थिति आने वाली है, कैसा कैसा होने वाला है, हर चीज उसके उसको पहले से ही पता रहता है। इससे क्या होता है, उसके मन पे वो साइकिक बर्डन जो होता है ना, वो एक तरीके से मानसिक दबाव वो नहीं पड़ता है, ठीक है। नहीं तो एक माँ के ऊपर सोचो ना, उसको क्या लग रहा होगा कि क्या होगा, कैसे होगा, उसको सब कुछ पता है कि भाई क्या होगा, कैसे होगा, कब होगा, है ना, हर चीज उसको पता रहता है, ठीक है। तो यहाँ पे ये अपन लोग का ये हुआ पैराग्राफ नंबर वन। लेकिन पैराग्राफ नंबर वन अभी खत्म नहीं हुआ है, आगे देखो क्या यहाँ पे है।
Even through the the potential catastrophe are alive, है ना। पोटेंशियल कैटास्ट्रॉफी क्या होता है जी? पोटेंशियल कैटास्ट्रॉफी मतलब संभावित, है ना, आ, संभावित कैटास्ट्रॉफी का मतलब दुर्घटनाएं या घटनाएं, है ना, जो भी संभावित खतरा होता है वो क्या रहता है, अलाइव रहता है, वो तो मन में रहता ही है, वो जिंदा रहता है। In the memory of her community and the index of anxiety high, है ना, उनके जो भी कम्युनिटी के लोग हैं, उनके जो समुदाय के लोग हैं, उनके मन में वो एक संभावित खतरा रहता है कि चलो बच्चे का जन्म जो होता है वो सभी लोगों में इसी प्रकार से होती है, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं मन में वो जो है ना आ, मतलब कैटास्ट्रॉफी जो रहती है, संभावित खतरा वगैरह उनके दिमाग में चल रहा होता है, उनके ऊपर इसका प्रेशर बहुत ज़्यादा रहता है, एंजाइटी हाई रहता है उन लोगों का, है ना। एक तरीके से बोले ना तो मतलब बहुत ज़्यादा एंजाइटी हाई का मतलब बहुत ज़्यादा घबराहट तो उन लोग को हो ही रही होती है कि पता नहीं क्या होगा, बस अच्छे से हो जाए, हे भगवान सब सही से हो जाए, हर लोगों के मन में वो चीज़ रहती है, ठीक है, तो ऐसी रहती है। A ritual approach of pregnancy which hems the pregnant women about with taboos and prohibition help make the anxiety manageable. देखो बहुत ही अच्छा लाइन यहाँ पे प्रयोग किए हैं। देखो हर एक समुदाय के लोगों में कहीं ना कहीं उसके मन में एक संभावित दुर्घटनाएं और आ, सारी जो भी घबराहट रहती है उस वो एक तरीके से हाई रहता है, उसका लेवल जो होता है ना संभावित दुर्घटनाएं का एक तरीके से जो होने वाली हो सकती है, शायद से हो सकती है, इसलिए उसका एंजाइटी हर एक लोगों में थोड़ा सा वो डर रहता है कि बस अच्छे से हो जाए, कुछ दिक्कत नहीं आए, है ना, हर एक लोगों के मन में ये रहता है। और साथ ही साथ बोलते हैं कि इसको कम और कैसे किया जाता है, ये जो साइकिक बर्डन है, ये मानसिक दबाव जो है, ये बोझ जो है, इसको और कम कैसे किया जाता है। तो देखो रिचुअल अप्रोच मतलब एक तरीके से रिचुअल अप्रोच क्या होता है, धार्मिक, धार्मिक जो है रीति रिवाज जो होता है ना, धार्मिक रीति रिवाज जो होता है, to pregnancy which hem the pregnant women, ये धार्मिक रीति रिवाज में क्या होता है ना कि प्रेग्नेंट वुमेन को बहुत हद तक रोकता है, क्या चीज से, about the taboos and prohibitions. Taboos कहने का मतलब क्या हुआ, टेबूज कहने का मतलब हुआ भाई आ, आ, लोग ना एक तरीके से कलेक्टिवली उस चीज को मानते हैं और उस चीज पे एक तरीके सामू, सामूहिक रूप से जो चीज प्रतिबंधित है उसको टेबूज कहते हैं। क्लियर शब्दों में अगर बात करें तो सामूहिक रूप से जो चीज प्रतिबंधित है कि भाई जब गर्भावस्था हो उस समय ये औरत जो होगी ये ये काम नहीं करेगी। प्रोहिबिशन मतलब बहुत सारी चीजों पे निषेध लगा रहता है, रिचुअल अप्रोच है वो, है ना, कि बोलते हैं कि भाई ये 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 पुस्तक में ये लिखा हुआ है, ये पुस्तक में ये लिखा हुआ है कि भाई गर्भवती महिला जो होगी वो ये ये काम नहीं करेगी, बहुत भारी वजन नहीं उठाएगी, बहुत चापाकल नहीं चलाएगी, है ना, तो कुछ वैसा वैसा रहता है। तो इससे क्या होता है, इससे क्या होता है, help make the anxiety manageable. और यहीं से क्या होती है, घबराहट जो रहती है वो थोड़ा सा मैनेजेबल रहता है, थोड़ा हद तक प्रबंधनीय रहता है, थोड़ा हद तक कम होता है, ठीक है। यही रिचुअल अप्रोच जो है ना, ये कहीं ना कहीं घबराहट, टेंशन इस सबको कम किया करता है कि भाई सही बात है, हम तो नहीं उठाए ना, हम तो वजन ज़्यादा नहीं उठाए, हम तो का चापाकल नहीं चलाए, हम इधर उधर नहीं, हम बहुत प्रॉपर आराम किए हैं, तो हमको तो कुछ दिक्कत होने ही वाला नहीं है, इसको तो कोई दिक्कत होने वाला नहीं है। तो कहीं ना कहीं ये चीज़ें रहती है, ये मन को थोड़ा और हद तक शांत करके रखती है, है ना। तो आप समझ रहे हो कि, कि मतलब एक तरीके से अभी बहुत अच्छा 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 यहाँ पे स्टोरी आने वाला है। लेकिन उससे पहले ना एक बच्चे का जो जन्म होता है, सोचो ना एक माँ भी आपको जन्म दे तो कहाँ क्या क्या प्रेशर होता है हर एक वुमेन के ऊपर, हर एक आ, महिला के ऊपर, उस चीज़ों को कहीं ना कहीं यहाँ पे फील करवाते हैं यहाँ पे, है ना। और उसी चीज़ों को हम लोग अच्छे से समझेंगे। अभी देखो आगे आते हैं, लेकिन पैराग्राफ वन ही अभी चल रहा है, ठीक है। पैराग्राफ वन थोड़ा सा लंबा है इसलिए अच्छे से समझेंगे। A woman who observe all prohibitions, ठीक है, and carried out all the rites of rites will be actively involved in holding unknown at bay, है ना। एक महिला जो हर एक प्रोहिबिशन मतलब जो हर एक निषेध, हर एक चीजों को जो एक तरीके से uh, क्या करती है, ऑब्जर्व करती है, पालन करती है, ठीक है, will actively involve in holding the unknown bay. वो एक तरीके से जब हर एक जो निषेध रहता है, जो जैसे जो पे प्रतिबंध लगाया रहता है, या फिर एक गर्भवती महिला को जो चीज़ करनी चाहिए अगर वो चीज़ों का वो सही से पालन करती है तो वो अननोन बे को जो रहता है ना, अननोन एट बे, जो दुर्घटना होने वाली रहती है, जो एक तरीके से जो संभावित दुर्घटना रहती है उसको कहीं ना कहीं बे करके रखती है, मतलब उसको कहीं ना कहीं दूर करके रखती है, संभावित दुर्घटना से कहीं ना कहीं वो बच जाती है अगर गर्भावस्था के हर एक नियम को अगर वो पालन करती है तो, ठीक है। She will have other reinforcement, ठीक है, देखिए she will have other reinforcement for many of ritual observance of pregnancy involve the participation of other, ठीक है। देखो अब देखो यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, she will have other reinforcement, है ना, और सारे लोग जो होते हैं उनको एक तरीके से रीइंफोर्समेंट करते हैं, एक तरीके से मदद करते हैं, ठीक है, for many of the ritual observance, है ना, कहीं ना कहीं बहुत सारे जो है रिचुअल ऑब्जर्वेंस जो होते हैं, मतलब एक तरीके से बोल सकते हैं कि मतलब जो जो एक तरीके से धार्मिक तौर तरीका होता है, कहीं ना कहीं हर एक लोग एक दूसरे का मदद करते हैं। और इसमें अगर बात करें ना तो pregnancy involve the participation of other, है ना, मतलब बहुत सारे लोग प्रेगनेंसी के दौरान, गर्भावस्था के दौरान हु शुड सपोर्ट हर, है ना, जो कि सपोर्ट करता है किसको, सपोर्ट करता है किसको, एक प्रेग्नेंट वुमेन को। अब ये कौन कौन भाई प्रेग्नेंट वुमेन को सपोर्ट करता है, प्राइमली हर हस्बैंड, है ना। हस्बैंड जो रहते हैं, एक गर्भवती महिला के जो हस्बैंड रहता है, कहीं ना कहीं उसके पति जो रहते हैं वो बहुत हद तक उसको सपोर्ट करते हैं, ठीक है, मतलब कि उसको जो भी चाहिए उसका देख रेख करना, उसका प्रॉपर ख्याल करना, उसका भी काम वो कर देते हैं। तो एक हस्बैंड जो रहता है एक महिला का, जो अगर गर्भवती है, वो बहुत हद तक उसको सपोर्ट करते हैं।
Then हर किंग्स फॉल्क, है ना, और फिर उसके किंग्स फॉल्क, किंग्स फॉल्क का मतलब क्या होता है पता है, रिश्तेदार, है ना, रिश्तेदार, ठीक है। और उससे उसके रिश्तेदार वगैरह भी जो रहते हैं वो सब भी कहीं ना कहीं मिलने आते हैं, देख रेख करते हैं, उसका ख्याल रखते हैं, ठीक है, हिम्मत देते हैं कि कोई दिक्कत नहीं, अरे तुम तो बहुत अच्छा काम कर रहे हो, तुम्हारा कोई क्या कुछ दिक्कत थोड़ी होगा, तुम आसानी से एक बच्चे को जन्म दे दोगे, है ना। And then the other member of her community, और उसके समुदाय, मतलब उसके होता है ना गांव पड़ोस मोहल्ले, उसके समुदाय के लोग जो होते हैं वो सब भी आते हैं मिलने के लिए, उसको कहीं ना कहीं हिम्मत देते रहते हैं। तो ये सब चीज़ें जो होती है ना, कहीं ना कहीं एंजाइटी जो रहती है, मन के अंदर घबराहट जो रहती है, वो कहीं ना कहीं मैनेजेबल हो जाती है, बहुत हद तक मैनेज किया जा सकता है उस चीज़ों को, है ना। तो यहाँ तक क्लियर है। अब देखो आगे समझते हैं, अब आगे समझते हैं पैराग्राफ नंबर वन में ही आगे चलते हैं। Some of these behaviours will be sensible, है ना। सम ऑफ these behaviours मतलब ये सारे लोग जो रहते हैं, हस्बैंड, रिश्तेदार, उसके बाद उसके समुदाय के और सारे लोग, आसपास मोहल्ले के लोग जो रहते हैं, ये सभी लोग जो आते हैं तो कहीं ना कहीं कुछ कुछ चीज़ आपस में बैठ के बात करते हैं कि देखो देखिए ये ऐसे हुआ, ये ऐसे हुआ, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ उस महिला को, गर्भवती महिला को सब लोग हिम्मत देते हैं। इनमें से क्या होता है ना, कुछ का जो है बिहेवियर, स्वभाव जो रहता है, उनकी बातें जो रहती है वो सेंसिबल रहता है, मतलब कहीं ना कहीं कुछ काम का रहता है, समझदारी रहता है, ठीक है। कुछ का बहुत ज्यादा उपयोगी बातें रहती है, और अदर अदर्स मैजिकल, और कुछ लोगों का बात ना एकदम सा जादुई सा रहता है, ठीक है, एकदम सा जादुई लगता है, कुछ टोना, जादू टोना, कुछ उस तरीके से बात रहता है, ठीक है। But they will all increase her sense of security, है ना, लेकिन वो सभी लोग जो है ना क्या करते हैं, उस गर्भवती महिला के सेंस ऑफ सिक्योरिटी, मतलब उसके जो है ना एक तरीके से सुरक्षात्मक भावना को और हद तक विकसित करते हैं। And her convince and her conviction that she is conducting the pregnancy, not that it conducting her, और उसे एक तरीके से इतना ज्यादा सुरक्षित महसूस करवा देती है कि अरे तुमको क्या होगा भाई, है ना, कि तुम तो सब कुछ आसानी से कर लोगे, अरे तुम सोचो ना, तुम एक आ, क्या कर रहे हो, मतलब प्रेगनेंस प्रेगनेंसी को कंडक्ट कर रहे हो, ठीक है, मतलब तुम गर्भावस्था का संचालन कर रहे हो, ना कि गर्भावस्था तुम्हें तुम्हें संचालन कर रहा है ना। तुम इतने हिम्मतवर हो कि तुम जो है गर्भावस्था का संचालन कर रहे हो, ना कि गर्भावस्था जो चाहे वो तुमसे नहीं करवा सकता। भाई तुम जैसे चाहोगे उस तरीके से अपना गर्भावस्था को एक तरीके से उसका संचालन करोगे, है ना। इतना उसको एक तरीके से मजबूत कर देता है लोग सब मिलके, ठीक है। आगे देखो पैराग्राफ वन और वन ही चल रहा है, कहोगे कितना लंबा पैराग्राफ है, थोड़ा सा लंबा है, लेकिन देखो अब समझ में तो आ रहा है ना भाई, एक तरीके से एक महिला के ऊपर क्या बीत रहा होता है और उसको कैसे कैसे लोग कहीं ना कहीं हिम्मत दे के, सपोर्ट दे के, अरे तुम तो कर लोगे, तुम्हारे तुम गर्भावस्था का संचालन तुम कर रहे हो, है ना, उसके पति, उसके रिश्तेदार, उसके आस पड़ोस के मोहल्ले के लोग, सब लोग मिलकर कहीं ना कहीं उसको हिम्मत दे रहे होते हैं, ठीक है, उस प्रेशर को झेलने के लिए, ठीक है। आगे देखो, The remnant of this kind of prophylaxis, ठीक है, आ, बोले तो प्रोफिलैक्सिस, इसको, इसका मतलब क्या होता है पता है? इसका मतलब होता है एक तरीके से जो भी खतरा वगैरह होता है, ठीक है, जो भी एक तरीके से रोग होता है, ठीक है, रोग का रोकथाम जिसको हम लोग बोल सकते हैं, ठीक है, प्रोफिलैक्सिस का मतलब, ठीक है। Remnant of this kind of prophylaxis can be found in persistence of old wives. अब देखो, अब देखो रेमनेंट का मतलब क्या होता है जी पता है? अवशेष, है ना, कुछ चीज जैसे अगर ये पेन टूट गया, इसका छोटा सा पार्ट अगर रह गया, उस वो कहते हैं अवशेष, है ना। जैसे हड़प्पा सभ्यता में बहुत सारा चीज मिट गया, लेकिन कुछ उसका ईटा, कुछ पत्थर वो सब मिला, तो वो सब क्या हुआ, अवशेष हुआ, है ना। जल, घर अगर जल गया तो घर में कुछ कुछ चीज अगर मिल गया तो वो क्या हुआ, घर जला हुआ में कुछ अवशेष मिलना, तो वही प्रकार से अवशेष को कहते हैं रेमनेंट, ठीक है। Of the kind of prophylaxis, है ना, प्रोफिलैक्सिस मतलब रोग के निषेध का कुछ अवशेष कैन बी फाउंड पाया जाता है, मतलब रोग के रोकथाम को, अगर कोई बीमारी है उसके रोकथाम का अवशेष कैन बी फाउंड पाया जा सकता है in the persistence of old wife, मतलब पुराने जो दादी जो होते हैं उसको कहते हैं ओल्ड वाइफ्स टेल्स, है ना, पुरानी दादियों के कहानियों में, है ना, मतलब उनके टेल्स का मतलब कहानियों में about pregnancy even in our own super super rational and confuse life style. हम लोग का जो ये एक तरीके से कंफ्यूज, एक तरीके से बोले ना, मतलब अलग तरीके का, मतलब कहा, कहा जाए तो भ्रमित जो जीवन शैली है, तर्क संगत जो जीवन शैली है, इसमें भी आज भी अपनी पुरानी दादियों की ना कहानियों में थोड़ा बहुत रोग के रोकथाम का थोड़ा बहुत कहानी जरूर मिल जाती है, अवशेष जरूर मिल जाती है, है ना। यहाँ पे कवि कहती हैं, कवि यहाँ पे कहती हैं, पता है ना, पता है ना कवि के बारे में, कवित्री के बारे में कहने का मतलब कि कवित्री जो अपना है Germaine Greer जी, है ना, Germaine Greer जी, वो कहती हैं कि भाई Germaine Greer जी बेसिकली कहाँ से हैं, ऑस्ट्रेलिया से हैं, ठीक है। तो ये कहते हैं कि कहीं ना कहीं ना आज भी अपने लोग के इस आ, मतलब एक तरीके से आ, मतलब बोला जाए ना, इस भ्रमित जीवन शैली में, इस ये मॉडर्न टेक्नो, ये टेक्नोक्रेट सोसाइटी से हैं, मतलब कहा जाए तो ये मॉडर्न जमाने से उस तरीके से बिलोंग करते हैं, हम लोग भाई ट्रेडिशनल जमाने से, है ना, बिलोंग करते हैं। तो वो वहां से बोलते हैं कि भाई उस जगह पे भी कुछ ना कुछ उसके अवशेष मिल जाते हैं, मतलब अपने आ, उनके यहाँ पे कुछ ना कुछ आज भी दा, पुरानी दादियों के आ, कहानियों में कहीं ना कहीं कुछ कुछ रोग के रोकथाम का उपाय कहीं ना कहीं मिल जाते हैं, ठीक है। देख रहे हो कितना आसान बस बनाने की कोशिश कर रहे हैं, नहीं तो ये चैप्टर ना आप पढ़ लोगे ना सच में अच्छा रहेगा आपके एग्जाम के लिए, और साथ ही साथ इसको इससे आसान और क्या ही किया जा सकता है। इसलिए आ जाओ अच्छे से समझो हर चीजों को, ठीक है, प्रॉपर। अगर अभी अभी तक आपको कम से कम नहीं कुछ तो आपको इसका चैप्टर का मतलब समझ में आ रहा होगा, कम से कम मतलब भी अच्छे से समझते हुए चलो, और थोड़ा और अगर फोकस कर लोगे ना सच में तो ये सब भी अच्छे से समझ में आ जाएगी। आगे देखो, वन यूनिवर्सिटी, अब देखो यहाँ पर एक कहानी शुरू होती है, ठीक है, यहाँ से एक कहानी शुरू होती है। चलो कम से कम आप लोग यहाँ से जरूर फोकस करो, ठीक है, यहाँ से जरूर फोकस करो, ठीक है। एक घंटा कहीं इधर उधर इफ और दिमाग मत लगाओ, एक घंटा प्रॉपरली हमें दो, ठीक है। One university graduate of my acquaintance, है ना। एक्वेंटेंस का मतलब क्या होता है भाई, एक मेरे परिचित, है ना, एक जान पहचान के लोग, ठीक है। एक मेरे परिचित थे जो वन, एक यूनिवर्सिटी के एक ग्रेजुएट थी जो मेरी परिचित थी, ठीक है, हु अप्रोच हर प्रेगनेंसी, ठीक है, जो अपनी गर्भावस्था को, वो अपनी गर्भावस्था में थी, मतलब एक तरीके से बच्चे को जन्म देने वाली थी, as if it were her term assignment, और वो अपनी गर्भावस्था के दौरान को, उस पीरियड को, उस समय को वैसे ले रही थी जैसे उसको कोई टर्म असाइनमेंट दे दिया होता है ना, आपको स्कूल में दे दिया कि भाई ये चीज़ कंप्लीट करके लाओ, असाइनमेंट बना के लाओ, वो अपना असाइनमेंट के रूप में ले रही थी, हर एक तैयारी कर रही थी, उसी तरीके से उसको ले ही रही थी। मेटिकुलसली मतलब फुट नोटिंग एवरी डेवलपमेंट, मेटिकुलसली मतलब एक तरीके से बहुत ही सावधानी पूर्वक, ठीक है, मेटिकुलसली मतलब बहुत ही सतर्कता से, सावधानी पूर्वक, फुट नोटिंग मतलब उसको लिखा करती थी, एवरी डेवलपमेंट हर एक हलचल, जो भी विकास हुआ, जो भी तरक्की हुआ, मतलब एक तरीके से उसके पेट में जो भी चीज़ लग रहा है वो हर एक चीज़ों को अपने एक डायरी में लिखा करती थी, ठीक है, वो असाइनमेंट के तौर तरीके से उसको ले रही थी उसको, है ना। मतलब कवित्री थे ऑस्ट्रेलिया के, है ना, तो वहां के बारे में बात करते हैं कि भाई वहां पे इनके जो है ना कॉलेज के एक परिचित थे, ठीक है, वो ऐसा कर रही थी, ठीक है, वो अपने गर्भावस्था को एक असाइनमेंट के तौर पे ले रही थी, ठीक है। क्लंग टू हर प्रीनेटल, है ना, exercises as a form of ritual observance as well as a helpful preparation for physical exploit of child birth, ठीक है। देखिए clung of her prenatal exercise मतलब प्रीनेटल का मतलब होता है बच्चे के जन्म के पूर्व, है ना, जन्म के पूर्व जो भी एक्सरसाइज, जो भी एक तरीके से बोले तो व्यायाम, जो भी तौर तरीका होता है as a form of ritual observance, है ना, जो भी एक तरीके से रिचुअल ऑब्जर्वेंस होता है, जो इसका पालन करना चाहिए, जो भी अनुष्ठान, जो भी मतलब एक तरीके से रूल नियम होते हैं, हर चीजों का वो पालन करती, as well as helpful preparation, और हर एक चीज को वो तैयार कर रही थी for physical exploit of child birth. और जो एक तरीके से जो फिजिकल एक्सप्लॉइट होने वाला था ना, मतलब जो भी शारीरिक शोषण या शरीर में जो दर्द होने वाला था बच्चे के जन्म देते समय, ठीक है, उस चीज के लिए वो प्रिपरेशन कर रहे थे, उस चीज के लिए वो तैयार हो रही थी ऑफ चाइल्ड बर्थ, है ना, बच्चे के जन्म के लिए। Performing them in deep silence, है ना, अकेले सन्नाटा में वो इस चीज को एक तरीके से परफॉर्म करती, उस चीज को ऐसे मतलब उस आराम से देखती सुनती, हर एक डेवलपमेंट को इस तरीके से निगरानी रखती, and total recollection at the same time every day come hell और हाई वाटर, है ना, और वो एक तरीके से हर दिन इस एक ही समय में गहरी चुप्पी में इसके अति इसे करना अति आवश्यक था कि भाई वो एक तरीके से हर एक चीज़ों का पालन करती, हर एक जो भी ज़रूरत ज़रूरत अनुष्ठान थे, जो भी चीज़ रूल नियम होते हैं, हर एक चीज़ों को वो अकेले सन्नाटा शांति में बैठ के उस चीज़ों का वो पालन करती थी, ठीक है। तो ये कवित्री अपने एक एक्वेंटेंस के बारे में, अपने एक जान पहचान के लोग जो थे, एक इनके कॉलेज में ही पढ़ती थी, उसी के बारे में ये बतला रही हैं अभी। पैराग्राफ नंबर वन ही अभी तक चल रहा है। चलो देखो, as well she observe the old die hard superstition that acquiring, है ना, और साथ ही साथ ना वो एक तरीके से ओल्ड डाई हार्ड सुपरस्टिशन, वो एक तरीके से ना पुराने अंधविश्वास जिसको कहते हैं ना, उसको कहते हैं ओल्ड डाई हार्ड सुपरस्टिशन, ठीक है, उसकी भी एक तरीके से पालन करने लगी थी, उसको भी जानने लगी थी। एक्वायरिंग की acquiring equipment and apparel for babies before birth was bad luck, ठीक है, कि एक्वायरिंग इक्विपमेंट मतलब बच्चे के लिए जन्म से पूर्व, बच्चे के जन्म से पूर्व कोई भी उसका इक्विपमेंट खरीदना, कोई खिलौना खरीदना, है ना, या फिर अप्रैल खरीदना, ठीक है, अप्रैल का मतलब होता है कोई भी वस्त्र खरीदना उस बच्चे के लिए उसके जन्म से पूर्व वाज बैड लक, वो बहुत ही बुरा माना जाता है। ये इस अंधविश्वास में भी एक तरीके से कहो ना कहो तो वो जीने लगी थी। And so one of my god children, ठीक है, और ऐसा कि एक वो, वो, वो सोचते थे कि एक गॉड चिल्ड्रन जो था, मतलब वो जिसका एक, एक बच्चे, बच्चा था उसके पास, जो इसका वो देख रेख करती थी, इसके, इसलिए उस बच्चे को गॉड चाइल्ड बोला जा सकता है, उसका देख रेख वही करती थी, है ना। Shoot into the world without a crib and napkin, और वो इस दुनिया से छोड़ के चला गया बिना क्राइब और नैपकिन के, बिना जो है एक तरीके से पालना और नैपकिन के, यानी कपड़ा जो होता है एक तरीके से, है ना, उसके, वो इस दुनिया से चला गया। Considerable effort had gone into seeing that the mother had every opportunity to enjoy her baby, है ना, ये मतलब देखा जा सकता था कि वो महिला हर एक चीज़ों को अपने जन्म, अ, मतलब एक बच्चे को जन्म दे, देने वाली जो थी, तो वो हर एक चीज़ों को, उस प्रक्रिया को, उस दौरान को, उस अवस्था को, उस समय को एक तरीके से एंजॉय कर सकती थी। बट लेकिन after her training of unmedicated child birth for month, लेकिन वो भाई अलग तरीके से अनमेडिकेटेड चाइल्ड बर्थ, मतलब एक तरीके से उसका कोई परिमाण नहीं था, है ना, कि भाई वो सही कर रही है गलत कर रही है, अनमेडिकेटेड जो ट्रेनिंग एक तरीके से खुद से ले रही थी, है ना, और वो इतना खराब हुआ in the event, event the hospital, और हॉस्पिटल में क्या होता है, उस अन, uh, वो बेचारी वो डेली एक तरीके से हर एक चीज़ों को फुट नोट करती, लिखती थी, और एक तरीके से कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ वो करती रहती ताकि उसको एक तरीके से दर्द ना हो बच्चे को दे, जन्म देते समय, या फिर उसको कोई दिक्कत नहीं हो, इसके लिए वो हर हमेशा मतलब ट्रेनिंग वगैरह लेते रहती थी। और इसके कारण ये हुआ ना कि hospital refuse to believe, hospital मना कर दिया इस भरोसा करने से। She was in the second stage labour until Her daughter's head has appeared. वो हॉस्पिटल के स्टाफ से मानने से इनकार कर रहे थे कि वो अभी बच्चे को जन्म देने वाली है और बच्चे को जन्म देने में जो ये सेकेंड स्टेज, स्टेज पर है, है ना, सब लोग मना कर रहे थे ऐसा, और तब तक मना कर रहे थे जब तक कि उसके बच्चे का जो है सर बाहर नहीं निकल आया। बच्चे को जन्म देने लगी और बच्चे का सर पहले बाहर आ गया, तब तक हॉस्पिटल के लोग मतलब मना कर रहे थे कि अरे नहीं होने वाला है अभी बच्चा, है ना। The hospital staff was so un-, uncooperative, है ना, हॉस्पिटल के स्टाफ भी बहुत हद तक कोऑपरेटिव नहीं थे, है ना, मतलब एक तरीके से बहुत ज्यादा मतलब, अ, एक तरीके से ख्याल रखने वाले नहीं थे। About breast feeding that mother and daughter discharge themselves after 2 days, है ना। और एक तरीके से ब्रेस्ट फीडिंग जो होता है ना, मतलब एक तरीके से, अ, दूध वगैरह, है ना, अ, स्तनपान वगैरह जो होता है, उसके बारे में वो असहमत था कि भाई नहीं पिलाना चाहिए, ये है वो है, ठीक है। ऐसा था कि मतलब भाई 2 दिन एक तरीके से आफ्टर 2 डेज, मतलब discharge themselves after 2 days, और मदर और चाइल्ड को एक तरीके से डिस्चार्ज कर दिया गया, 2 दिन के बाद वापस आना पड़ा वहां से, ठीक है। This birth was, uh, virtually unattended, ठीक है। और अब देखो यहाँ पे पैराग्राफ नंबर 2 स्टार्ट हो रहा है। कहोगे भैया जान में जान आया, आप तो पैराग्राफ नंबर 2 तक पहुंच गए, हमें तो लग रहा था कि आज हमें <laughs> पैराग्राफ नंबर 1 ही पढ़ोगे, पढ़ाएंगे, लेकिन देखो हम आ गए हैं ना पैराग्राफ नंबर 2 पे। अब देखो यहाँ पे क्या बोला गया है पैराग्राफ नंबर 2 में, this birth was virtually unattended, है ना। और ये जो जन्म हो रही थी ये बिल्कुल ही अनअटेंडेड था। अनअटेंडेड कहने का मतलब क्या हुआ कि भाई इसको अटेंड करने वाला कोई नहीं था, मतलब उसको देखरेख करने वाला, उसका निगरानी में रखने वाला कोई नहीं था कि उस वो महिला अगर बच्चे को जन्म दे रही है तो उसको कौन निगरानी रखेगा, कुछ हो जाएगा, कोई नहीं था, है ना। अ, कवित्री के एक जो परिचित थे, है ना, वो जब बच्चे को जन्म देने वाली थी तो उसको देखरेख में नहीं था, है ना, अनअटेंडेड मतलब उसके, उसको निगरानी रखने वाला कोई नहीं था। सोचो एक महिला को बच्चे को जन्म देने वाली है, उसको देखरेख के लिए कोई नहीं है। बाहर में विदेशों में ऐसा ही होता है, ठीक है। इन नॉन टेक्नो, टेक्नोक्रेटिक सोसाइटीज जो होते हैं, मतलब एक तरीके से जो ऐसे पारंपरिक समाज जो होती है, ठीक है, अ, मतलब बोला जाए तो अ, गैर त-, तकनीकी लोकतांत्रिक समाज जो होती है, मतलब एक तरीके से बोला जाए इंडिया हो गया, बांग्लादेश हो गया, ये सब जो होती है ना, यहाँ सब में क्या होती है, एक्सेप्ट फॉर मार्केबल एक्सीडेंट, है ना, कोई खास ही अवसर पे ऐसा कोई होगा, birth is, um, uh, otherwise birth is always attended, कि वहां पे एक तरीके से कोई देखरेख में ना होगा। लेकिन, अ, मतलब इंडिया में ऐसा हर हमेशा होता है कि हर हमेशा जो बच्चे को जन्म देने वाले रहते हैं, बर्थ जो होता है हर हमेशा कोई न किसी न किसी की निगरानी में रहते ही हैं। देखो अपने लोग के यहाँ पे सिंपल से बात, एक इंटरेस्टिंग बात बताएं, अपने लोग के यहाँ पे देखो क्या होता है, एक अगर आप बच्चे को जन्म देने वाले कोई महिला रहती है, उसके रिलेटिव, उसके घर के लोग, है ना, आसपास के लोग, सब लोग हॉस्पिटल पहुंचे रहते हैं कि भाई उसको देख रेख में रखेंगे। और बाहर फिर आए, आएगी घर तो सब लोग एकदम स्वागत में, अरे कि बच्चे को मुंह देखना है, ये देखना है ना, उसको एकदम प्रॉपरली लोग स्वागत में एकदम खुशी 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 खुशी, देखो ना कितना खुशी खुशी लोग बैठे हुए हैं, ठीक है।
<laughs> एकदम तो इतना ज़्यादा खुशी रहते हैं, ठीक है, इतना ज़्यादा ये लोग खुशी रहते हैं, है ना। लेकिन अगर मानो यही फॉरेन वगैरह में क्या होता है, विदेशों में क्या होता है, एक महिला बच्चे को जन्म दी, वो बेचारी अकेले वहाँ गई हॉस्पिटल से अकेले घर आई, उसका एक तरीके से welcome करने के लिए, स्वागत करने के लिए भी कोई नहीं है कि चलो तुमने बहुत बड़ी आज काम करी है, है ना, मतलब तुम आज ये प्रेशर से इस स्थिति से गुजरे हो, बहुत सही है, है ना। उसका एक तरीके से शुक्रिया अदा करने के लिए, उसको एक तरीके से उसका देख रेख करने के लिए भी कोई नहीं रहता है, है ना। तो यही जीवन शैली है भाई, यही है भारतवर्ष, और हम लोग का सौभाग्य है कि हम लोग ऐसे देश में ऐसे जगहों से हम लोग बिलोंग करते हैं, है ना। तो भारत माता की जय। चलो जी आगे बढ़ते हैं हम लोग पैराग्राफ नंबर टू से पैराग्राफ नंबर अब थ्री की ओर चलते हैं और अच्छे से अब पैराग्राफ नंबर थ्री को भी समझते हैं। चलो फिर यहाँ पे पैराग्राफ नंबर थ्री के पहला लाइन में देखो क्या बोला जा रहा है। इसमें यहाँ पे बोला जा रहा है क्या चीज, clearly infant and infant and mother mortality is greater in traditional birth, है ना। यहाँ पे बोला गया है कि शिशु, इन्फेंट का मतलब क्या होता है, शिशु, है ना, शिशु यानी नवजात शिशु जो होता है ना, नवजात शिशु, और मदर यानी माता, ठीक है, का मॉर्टेलिटी यानी मृत्यु दर जो होता है ना, is greater in traditional birth. जो पारंपरिक समाजों में जो बच्चे का जन्म होता है, ठीक है, पारंपरिक तौर तरीकों से अगर बच्चों का जन्म होता है, उसमें क्या होता है कि शिशु, नवजात शिशु और माता का जो है मृत्यु दर ज्यादा रहता है, उसमें ज्यादातर बच्चे और माँ मर जाते हैं, ठीक है। But in in our anxiety to avoid death, लेकिन हम लोग का जो घबराहट रहता है ना कि भाई डेथ ना हो, मृत्यु ना हो, we may have destroyed the significance of the experience of the vast majority who live, है ना। हम ना एक तरीके से इस डर में, इस डर में एक तरीके से कहीं ना कहीं ना कि हम लोग बस मृत्यु के डर ना आए, इसके लिए हम लोग एक तरीके से ना बोलते हैं यहाँ पे कवित्री कि ऐसा हो गया है ना कि मतलब हम लोग उस जो प्रक्रिया होता है, वो जो वो जो समय होता है, उसको एक तरीके से उसके महत्व को हम लोग भूल गए हैं, उसको एक तरीके से फील करने का, उसको एक तरीके से जानने का, समझने का, उसको एक तरीके से इंजॉय करने का उस गर्भावस्था के समय को, है ना, वो चीज़ों को हम लोग कहीं ना कहीं भूल जाते हैं कि भाई मृत्यु ना हो, बस मृत्यु ना हो, डर, ये डर बनी रहती है, ठीक है। तो यहाँ पे <laughs> ये चीज़ बोले हैं कवित्री। आगे देखो यहाँ पे क्या बोला गया है, पैराग्राफ नंबर थ्री में ही है आगे, नो वन वुड डिनाई, है ना, no one uh, would uh, deny uh, that each infant and particularly every uh, maternal, ठीक है, uh, maternal death is uh, tragedy, है ना। देखो इस बात से कोई जो है डिनाई नहीं कर सकता है, कोई भी इनकार नहीं कर सकता है कि हर एक नवजात जो है ना शिशु और जो है पार्टिकुलरली हर एक जो है ना मतलब जो है मृत्यु जो होती है, हर एक मातृ मृत्यु जो रहती है इसे ट्रेजेडी, वो एक बहुत बड़ा क्या है, एक तरीके से शोक है, शोक वाला चीज है। To be prevent if it all possible, इसको हर एक तरीके से रोकना चाहिए अगर ये संभव है, किसी भी तरीके से अगर ये संभव है, एट ऑल पॉसिबल, अगर पूरे रूप से, अगर पूरे उम, अगर जोश वगैरह के साथ, मतलब पूरे हर एक कोई तौर तरीका अगर ऐसा है इसको रोका जा सके तो बिल्कुल इससे रोकना चाहिए। नॉट डैट मॉडर्न ऑब्स्टेट यहाँ पे है ऑब्स्टेट्रिक केयर, है ना। आज देखो यहाँ पे बोला गया आधुनिक प्रसूति देखभाल जो रहता है ना, आधुनिक प्रसूति यानी एक तरीके से जन्म जन्म के समय जो देखभाल होती है, विच हैज डेवलप्ड, इतना हद तक विकास हो गया है। कहने का मतलब आधुनिक प्रसूति देखभाल जो होता है एक तरीके से हॉस्पिटल वगैरह जो रहता है, हॉस्पिटल जो रहता है एक तरीके इतना हद तक डेवलप्ड हो गया, विकास कर गया है इन द हॉस्पिटल सिटिंग, है ना, आ, मतलब हॉस्पिटल वगैरह में, ठीक है, हैज बीन, ठीक है, has been at least part partially responsible for the dramatic decrease in both maternal और prenatal mortality mortality over past half centuries. यहाँ पे बोलते हैं कि आधुनिक प्रसूति जो है ना, ख्याल जो रखने वाले जगह है जैसे हॉस्पिटल वगैरह, ये इतना हद तक विकास कर गया है कि इसको बोल सकते हैं ना कि एक तरीके से पार्सली, मतलब कुछ तौर पर एक तरीके से ये जिम्मेवार है उस डिक्रीज का, उस उस जो है ड्राम्स ड्रामेस्टिक जो है डिक्रीज यहाँ पे है, ठीक है, ड्रामेटिक डिक्रीज एक तरीके से मतलब अचानक जो डिक्रीज हुआ है कि मातृ और शिशु का मृत्यु दर जो अचानक से कम हुआ है, अचानक से जो इतना हद तक कम हो गया है, इसके पीछे जिम्मेवार जो है कोई है तो वो जो है हॉस्पिटल है। हॉस्पिटल ही कहीं ना कहीं ये पिछले पास्ट हाफ सेंचुरी से, आधा सेंचुरी से कहीं ना कहीं आ, मतलब इसको बहुत हद तक कंट्रोल कर लिया, मृत्यु दर को बहुत हद तक रोक लिया है ना। सही बात है कि हॉस्पिटल में बहुत चीज़ों का बहुत प्रॉपरली ख्याल रखा जाता है, हर एक हर एक इक्विपमेंट होती है, दवाइयाँ होती है, इसलिए बहुत अच्छे से वहाँ पे ख्याल रखा जाता है और कहीं ना कहीं मातृ और शिशु का मृत्यु दर भी बहुत हद तक कम हुआ है इसके कारण। पैराग्राफ नंबर थ्री में ही आगे देखो क्या है, but it all not necessarily preserve to question, लेकिन हम लोग को ना ये जो है मतलब क्वेश्चन नहीं करना चाहिए, तर्क विरोध नहीं है क्वेश्चन करना, ये तर्क विरोध नहीं है। Whether our present priority should be reach minimum figure for prenatal mortality at any price, ठीक है, क्या हम लोग को एक तरीके से आ, मतलब हम लोग को कोई भी कीमत पे हम लोग को एक तरीके से प्रीनेटल मॉर्टेलिटी जो है, जन्म से पूर्व जो है मृत्यु जो होती है, क्या उसको रोकना सबसे पहले हमारा प्रायोरिटी होना चाहिए, ठीक है, एट एनी प्राइस, कोई भी कीमत पे भाई हमारा काम सबसे पहला क्या होना चाहिए। भाई ये सवाल पूछना भी कोई तर्क संगत बात नहीं है, कोई भी एक तरीके से तर्क विरुद्ध बात नहीं है, कोई भी गलत नहीं बोल सकता इस चीज को। पहला क्या चीज कि क्या अभी हमारा प्रायोरिटीज, मतलब हमारा सबसे पहला जो है प्रायोरिटी, कहने का मतलब हमारा सबसे पहला प्रमुख काम क्या होना चाहिए कि हम लोग एक तरीके से जो है प्रीनेटल मॉर्टेलिटी, मतलब जन्म से पूर्व जो है मृत्यु को रोकना चाहिए कोई भी कीमत पर, आ, When this, जबकि include giving up things which free human being have often felt to be more important than even own survival. जबकि कुछ स्वतंत्र लोग क्या चाहते हैं कि भाई एक तरीके से वो इस दुनिया में uh, उनके प्राणों से ज़्यादा उनका स्वतंत्र रहना जरूरी है ना। बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि भाई वो सोचते हैं कि भाई हम अपने तरीके तौर तरीके से हम जिए, हमको स्वतंत्र रहने दे, ठीक है। सच, अब ये आज़ादी लोग कैसे चाहते हैं, such as freedom to live their own life, own life, their own way and to make individual choice in line uh, with their own sense of value, है ना। और फ्रीडम ये चाहते हैं लोगों, लोग ये फ्रीडम चाहते हैं कि भाई वो अपने तौर तरीके से जिए, वो अपने एक तरीके से उनको जो मन में आए वो करे, है ना, अपना वो एक तरीके से अपने अनुसार जिए, हर एक तौर तरीका हर एक डिसीजन वो खुद से ले। तो यहाँ पे क्या हमारा ये प्रायोरिटीज होनी चाहिए, है ना, कि भाई हम लोग को एक तरीके से मृत्यु दर को एक तरीके से सबसे पहला रोकना चाहिए, जबकि लोग तो एक तरीके से जो मृत्यु दर अगर रुक सकती है, जो जो चीज़ रेस्ट्रिक्ट किया जा रहा है वो सब चीज़ों का तो मतलब ख्याल ही नहीं रखते हैं, बस जो मन में आएगी वही करना है। तो क्या हमारा ये होना चाहिए कि सबसे पहले कोई भी कीमत पे मृत्यु दर को रोकना चाहिए, जबकि लोग तो खुद मरने के लिए जा रहे हैं, है ना। बहुत सारे चीज़ जो भी रिस्ट्रिक्ट की चीज़ें हैं वो प्रेगनेंसी के दौरान कर रहे हैं, ठीक है, तो वो सब चीज़ें क्या है कहीं ना कहीं आ, मतलब दिक्कत वाली चीज़ है, ठीक है। तो यहाँ पे लेखिका इस चीज़ों को भी उजागर कहीं ना कहीं बहुत अच्छे से ये किए हैं, ठीक है। अब आगे देखो पैराग्राफ नंबर फोर से स्टार्ट होती है ना, आगे चलो अब पैराग्राफ नंबर फोर को अच्छे से हम लोग देखते हैं और समझते हैं, ठीक है जी। चलिए जी, चौथा नंबर पैराग्राफ में अब यहाँ पे देखिए क्या बोला जा रहा है। इसमें यहाँ पे बोला जा रहा है क्या चीज, इसमें सबसे पहला लाइन में बोला जा रहा है कि इन मैनी सोसाइटीज, बहुत सारे समाजों में, women still go forth from their mother's house at marriage to live with mother in law, है ना। पारंपरिक समाजों में क्या होता है, इन मैनी सोसाइटीज, बहुत सारे समाजों में क्या होती है, महिलाएं जो होती है, वोमेन जो होती है, still go from their mother's house, कि वो अभी भी माँ के घर से मैरिज के बाद, शादी के बाद, to live with mother in law, अपने सासू माँ के घर चली जाती है। And the wives of their husband brother, है ना, और उसके हस्बैंड जो रहते हैं, उसके पति जो रहते हैं, उसके भाई वगैरह जो रहते हैं, उनकी जो पत्नी होती हैं, उन सभी के साथ ये रहने लगते हैं, मतलब अपने पति के घर पे वो रहने लगती हैं। आज भी बहुत सारे समाजों में महिलाएं ऐसा होती है, ठीक है। कवित्री ऐसे लिखती हैं Germaine Greer ji. It is truism of anthropology, और मतलब ये व्याख्या, ये सिद्धांत जो है एक एंथ्रोपोलॉजी मतलब बोले तो एक मनोविज्ञान का जो है एक सिद्धांत है, डैट कि such women do not become member of their new family until they have born a child. और ये जो है ना मनोविज्ञान का एक और सिद्धांत ये है कि भाई एक महिला जो होती है ना, एक नवविवाहित महिला जो होती है, तब तक फैमिली का मेंबर नहीं बन जाती है जब तक कि वो एक नए बच्चे को, एक बच्चे को, एक सबसे पहले बच्चे को जन्म ना दे, ठीक, जन्म ना दे दे, तब तक वो उस परिवार का प्रॉपर सदस्य नहीं बन पाती है। इफ वी कंसीडर दैट, अगर हम लोग ये माने कि in such societies that marriage was quite likely to have been arranged, अगर हम लोग ये मान लेना कि भाई मैरिज जो होती है ऐसे सोसाइटीज़ में अगर अरेंज होती है, अगर अरेंज मैरिज कि भाई मतलब दोनों तरफ से बात हुआ फैमिलीज में और तब जाके शादी हुई, ठीक है, इट इज अंडरस्टेबल, और तब ये मतलब बिल्कुल ही माननीय है, मतलब समझने योग्य है कि दैट की the bride too long for the child who will stand in the same intimate relationship to her as she did with her own mother। और तब जाके अगर वो शादी क्या रहती है, अरेंज मैरिज रहती है, तब जाके ये समझने योग्य है कि एक जो है ब्राइड, एक पत्नी भी जो रहती है, एक औरत जो भी रहती है, वो भी क्या चाहती है, वो लंबे समय से too long to the child, वो बच्चे के लिए, उस बच्चे के लिए वो भी ललायित रहती है, who will stand in the same intimate relationship, वो भी सेम उसी उसी भावना के साथ, उसी एकदम सुंदर संबंध के साथ खड़े रहे to her as she did with her mother, उसके साथ खड़े रहे जैसे वो अपने माँ के साथ खड़ी थी ना, उसी प्रकार से उसका भी एक बच्चा हो, वो भी उसके साथ खड़े रहे, तब वो भी चाहती होगी, है ना। द वेस्टर्न इंटरप्रिटेशन, है ना, जो वेस्टर्न इंटरप्रिटेशन है, मतलब व्याख्या जो है, in such mores is that they are backward. और मतलब वेस्टर्न इंटरप्रिटेशन जो है, वेस्टर्न के लोग जो होती है पश्चिमी समाजों में, ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड, यूएस, है ना, इस सब जगह पे क्या होता है, ठीक है, इस सब जगह पे क्या होता है, वो लोग सोचते हैं कि आ, हम लोग के बारे में, अपने लोग का सोसाइटीज बोले तो बांग्लादेश, इंडिया, पाकिस्तान, इस सब के बारे में वो लोग सोचते हैं कि ये लोग बैकवर्ड है ना, ये लोग बहुत पिछड़े लोग हैं, क्रूअल है, बहुत क्रूर लोग हैं, बहुत ही रॉन्ग है, बहुत ही गलत है हम लोग, है ना। It is assumed that the sexual relations between the spouse, है ना, जो पति पत्नी, स्पाउस का मतलब पति पत्नी के बीच जो है शारीरिक संबंध जो होता है ना, ये लोग बोलते हैं आर परफंक्टरी, है ना, मतलब वो लोग बोलते हैं कि ये क्या है, ये एक कर्तव्य और जो है एक्सप्लॉइटेटिव है, मतलब एक तरीके से शोषण है, ठीक है। वो लोग बोलते हैं कि पति पत्नी के बीच जो शारीरिक संबंध होता है वो एक तरीके से शोषण किया जाता है, है ना। And that all mothers in law are unjust and vindictive, और सारे जो है सासू माँ जो होते हैं वो एक तरीके से क्या होते हैं, अनजस्ट एंड विंडिक्टिव होते हैं, यानी एक तरीके से अन्यायी और प्रतिशोधी होते हैं, ठीक है। वहां के लोग ऐसे मानते हैं कि भाई जितने भी सासू माँ होते हैं वो कहीं ना कहीं लड़ाई झगड़ालू वही टाइप के होते हैं, प्रतिशोधी होते हैं, ठीक है, अन्यायी होते हैं, और पति पत्नी के बीच का जो शारीरिक संबंध होता है वो कहीं ना कहीं शोषणकारी होता है। तो ये सब चीज़ें भाई उस लोगों को अपना सोचने दो ना, अपने लोग का तो जो चल रहा है वो चीज़ें सही है, ठीक है। अब वो लोग ऐसा सोच रहे थे तो वही चीज़ कवित्री यहाँ पे लिखते हैं Germaine Greer जी, ठीक है। One of the greatest difficulties in the way of feminist, है ना। अब देखो, अब देखो वहां के लोग भाई इस तरीके से सोचते हैं, ठीक है, वहां के लोग को ये एक तरीके से फेमिनिस्ट बोले हैं, मतलब बोला जाए ना तो मतलब स्त्रीवादी जो होते हैं, मतलब जो पुरुष विरोधीवादी जो होते हैं उसको कहते हैं फेमिनिस्ट। भाई पुरुष को तो देखना नहीं चाहते यार, पुरुष के विचारों, पुरुष को, पुरुष के रहन सहन, चाल रहन, सबको एक तरीके से कहीं ना कहीं ये लोग जो होते हैं विरोध करते हैं, ठीक है, ये लोग क्या होते हैं, विरोध करते हैं। ऐसे महिलाएं होती है उसको फेमिनिस्ट कहते हैं। हु आर नॉट सोवेनिस्टिक, है ना, chauvinistic and want to learn, वो जो है ना एक तरीके से सोवेनिस्टिक मतलब वो एक तरीके से बोले तो उग्रवादी नहीं है, वो एक तरीके से उसके लिए एक तरीके से उसके बीच में एक रोरा है, एक उसके बीच में एक बोल सकते हैं एक दिक्कत है, ठीक है। जितने भी फेमिनिस्ट लोग हैं, नारीवादी लोग हैं, जितने भी हैं, पुरुष विरोधीवादी जितने भी लोग हैं, उनके बीच में एक रोरा है, ठीक है। Are who are not chauvinistic and want to learn from the women, वो उस महिलाओं से सीखना चाहती है, who still live within female societies, जो अभी भी uh, जो है ना स्त्री समाजों में रहती है, मतलब स्त्री का जो रहन सहन चाल ढहन होता है बस उसी के साथ वो रहती है, उससे वो सीखना भी आज चाहती है। In the tendency of those women who withdraw into silence opposition with participating in international fora, और ऐसी सारी महिलाएं जो होती है कहीं ना कहीं चुप रह जाती है, वो महिलाओं के बीच ना ये जो मतलब यहाँ पे ये बोला गया है कि ऐसी महिलाएं जो कि एक तरीके से प्रॉपर जैसे स्त्री रहती है उस तरीके से रहती है, उसी रहन सहन उसी चाल ढाल के साथ, है ना। लेकिन जो फेमिनिस्ट लोग होते हैं, जो एक तरीके से पुरुष विरोधी वादी लोग होते हैं, वो चाहते हैं कि नहीं पुरुष कभी भी प्रधान ना हो, महिला प्रधान हो, ठीक है, बराबर बराबर नहीं, महिला प्रधान हो, ऐसा जो चाहते हैं। वहां पे क्या होता है, वहां पे बहुत दिक्कत ये होती है कि वहां वो लोग ना एक तरीके से फीमेल सोसाइटीज में भी रहना चाहती है कि भाई फीमेल के साथ रहना है, वहां के उस लोगों से थोड़ा बहुत सीखना भी है, लेकिन उसके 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 रास्ते में एक पत्थर, उसके रास्ते में कठिनाई ये आती है कि वो लोग एक तरीके से क्या करती है, विड्रॉ इनटू साइलेंस, वो लोग एक तरीके से चुप रह जाती है। Opposition when participating in international fora conducted in language with which they can not speak the fluency, वो उस सब शब्दों को uh, जब जो भाषा में वो एक तरीके से इंटरनेशनल अंतर्राष्ट्रीय मंच पे अगर कोई भाषण देना है और जब वो लैंग्वेज पता नहीं हो तो वो एक तरीके से जब बोलने में लड़खड़ाए तो इससे अच्छा है कि वो चुप रह जाती हैं, ठीक है। ऐसा ही हाल कुछ फेमिनिस्ट लोगों का है, ठीक है, कि भाई जब वो चीज़ रहन सहन उससे हो नहीं पाता है, वो एक तरीके से वहाँ पे <laughs> उस परफॉर्म करने से भाग जाती है पीछे और कहीं ना कहीं उस चीज़ों को मतलब ब्लेम करती रहती है पुरुषवादी लोगों पर, ठीक है। तो ये भी यहाँ पे बतलाया गया है। आगे चलते हैं, आगे बढ़ते हैं, एक उदाहरण भी देते हैं, ठीक है। Women officials of the Sudan government, है ना, सूडान के जो गवर्नमेंट है, सूडान के जो सरकार है, वहां के जो वुमेन ऑफिशियल्स हैं, मतलब महिला जो सरकार वगैरह है, ठीक है, टोल्ड मी, वो बतलाते हैं दैट की they had give given up going to international conferences, ठीक है। वो ना वो लोग जो है ना अब इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंसेस जो होते हैं, मतलब अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन जो होते हैं, उसको जाने से गिवन अप कर दिए, मतलब एक तरीके से छोड़ दिए। गिवन अप का मतलब छोड़ देना, वो लोग अब जाना छोड़ दिए। इवन थ्रू द ट्रिप, जबकि वो ट्रिप जो होता है, वो जो एक तरीके से अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन में जाने का वो जो यात्रा होता है, वो जो ट्रिप होता है, है ना, वो क्या होता है, वेयर ट्रेमेंड ट्रेमेंडनस, है ना, ट्रेमेंड ट्रेमेंडस, ट्रेमेंडस का मतलब क्या होता है पता है? ट्रेमेंडस का मतलब एक तरीके से होता है कि बहुत ही शानदार, लाजवाब, उस तरीके से वो ट्रीट होता है, मतलब उसके साथ वो जो मतलब एक तरीके से बोला जाए ना तो उस सब वो जो मतलब एक तरीके से कुछ ट्रीट कहने का मतलब कुछ वहाँ का भोजन, वहाँ का रहन सहन, वहाँ का मतलब एंजॉयमेंट, वो रास्ता में जाना घूमना, है ना, वो एक तरीके से जबरदस्त वो ट्रीट होता है। फिर भी वहाँ जाना छोड़ दिए बिकॉज क्योंकि they were tired of being told about their own life, है ना, क्योंकि वो अपने बारे में बताते बताते थक गई है, इंस्टीड ऑफ बीइंग कंसल्टेड, बस बल्कि उन्हें कुछ सीखने को नहीं मिलता, उन्हें कोई समझाने वाला नहीं रहता, बल्कि वही को अपने बारे में बतलाना रहता उस सम्मेलन में, इसलिए वो बताते बताते थक गई और कहीं ना कहीं वो एक तरीके से अब इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंसेस में भी जाना छोड़ दिए, ठीक है। तो यहाँ तक हो गया पैराग्राफ नंबर फोर तक, ठीक है। अभी देखो आगे बढ़ते हैं, पैराग्राफ नंबर फाइव पे आते हैं, लेकिन देखो आगे अगर अभी भी आपको बहुत चीजें अगर क्लियर नहीं होती है ना, तो आप थोड़ा सा और माइंड को शांत करो प्लीज, एक एक गिलास पानी पियो, मोबाइल फुल स्क्रीन में करो और अच्छे से प्रॉपरली पैराग्राफ नंबर फाइव से देखो ना, अच्छे से समझ में आएगी। कम से कम एटलीस्ट आप हिंदी मीनिंग तो एक एक लाइन बाय लाइन अच्छे से समझ ही लो, ताकि आपको इस चैप्टर में ना कहीं से कोई दिक्कत ना हो। कोई भी बीच का लाइन दे देता है और पूछता है इसके बारे में एक्सप्लेन करने, तो वहां पे आप एक्सप्लेन अच्छे से कर पाओगे। अगर आप लाइन बाय लाइन देखे रहोगे एटलीस्ट तभी तो आप कर पाओगे ना। इसके लिए ये चैप्टर अच्छे से सीख लो। अगर ये चैप्टर आपको टफ लग रहा है तो हमें पढ़ाने में भी उतनी ही मेहनत लग रही होगी, ताकि आपके लिए आसान कर पाएँ, ठीक है। तो आगे आओ, पैराग्राफ नंबर पाँच से और आसान हम आपके लिए करते हैं ताकि आपको और अच्छे से थोड़ा सा क्लियर हो, ठीक है। चलो जी, अब पैराग्राफ नंबर पाँच की ओर चलते हैं। हाँ जी, तो अब आते हैं पैराग्राफ नंबर पांच पे। और देखो अभी तक थोड़ा सा आपको कॉम्प्लिकेटेड लगता होगा ना, देखो थोड़ा देर और थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड लगेगा, बस थोड़ा देर ना आप अपना मन को शांत करके अच्छे से इसको समझ लो और उसके बाद देखो कितना आसान हो जाएगा। और मेनली सवाल वहीं से पूछा जाता है, जो आसान वाला पार्ट है ना उसी से मेनली सवाल पूछा भी जाता है आपके एग्जाम में। आप देखोगे, हम आपको दिखाएंगे भी कहाँ कहाँ से सवाल पूछा जाता है, ठीक है। आगे अभी जस्ट पैराग्राफ नंबर सिक्स आएगा, है ना, और फाइव का लास्ट में भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें हैं, तो एक एक करके अच्छे से सब चीजों को जानते हैं, ठीक है। आज बस ध्यान से एकदम अच्छे से समझो, एटलीस्ट हिंदी तो आपको अच्छे से माइंड में फिट होना चाहिए और इंग्लिश वर्ड को एक एक चीजों को समझते हुए चलो, ठीक है। आ जाओ, देखो पहला लाइन यहाँ पे क्या बोला जा रहा है पैराग्राफ नंबर फाइव में, इसमें है thus we in West would regard it as outrageous that a woman could lose her own name and become known as the mother of uh, her firstborn, है ना। मतलब वेस्ट में अगर बात करें, पश्चिमी देशों में ना हम लोग जो है ना जो इसको आउटग्रेज मानते हैं, बहुत ही बेकार मानते हैं, बहुत ही बोले तो अपमानजनक मानते हैं, ठीक है। मतलब बहुत ही अपमानजनक मानते हैं कि एक महिला जो होती है ना वो क्या करती है, लूज हर ओन नेम, अपनी नाम को खो देते हैं जब वो शादी करते हैं, है ना। जब वो एक बच्चे को जन्म देती है तब होता है ना कि वो अपना नाम को खो देते हैं और वो एक बच्चे के नाम से, पहले जो जन्मे बच्चे होते हैं उसके नाम से जाना जाते हैं, है ना। अपने लोग के यहाँ पे बांग्लादेश में कुछ ऐसा ही होता है कि आप देखोगे नॉर्मली उसके माँ को उसके पहले जन्म में जो बेटा होता है ना उसके नाम से पुकारा जाने लगता है, ठीक है।
तो ये बोला गया और इसको ना अपमानजनक मानते हैं वेस्ट कंट्री में, मतलब अमेरिका में, यूएस में, है ना, मतलब बोला जाए तो यूके में, ऑस्ट्रेलिया में, ठीक है, वहां पे अपमानजनक माना जाता है। Once she had borne it all through, of of course most of us do not protest against the sinking of the women's lineage under her husband name at marriage, ठीक है। यहाँ पे बोलते हैं जब बच्चे को जन्म देते हैं ना तो मतलब नॉट प्रोटेक्ट है ना, मोस्ट ऑफ अस, हम लोग में से कोई जो है ना प्रोटेस्ट नहीं करते हैं, ठीक है। इसका जो है ना मतलब बोल ले तो हम लोग एक तरीके से आवाज नहीं उठाते हैं, हम लोग एक तरीके से उसका निंदा नहीं करते हैं अगेंस्ट द सिंकिंग ऑफ, है ना। सिंकिंग का मतलब एक तरीके से खत्म होना, ठीक है, मतलब एक तरीके से uh, बोले तो डूबने देना, ठीक है, सिंकिंग को कहते हैं ऑफ वुमेन्स लीनेज, है ना। जो महिला का जो वंश है ना वहीं से डूब जाता है, खत्म हो जाता है जब वो पति से शादी कर लेती है, तब वहां से पति का वो हो जाती है और पति के साथ उसका मतलब वंश वगैरह चलने लगता है और उस महिला का वंश वहीं पे खत्म हो जाता है। होता है ना कि जब एक महिला का शादी होता है एक पुरुष के साथ तो पुरुष पुरुष का जो होता है ना नाम, है ना, पुरुष का नाम उसके साथ मिल जाता है और इसका वंश यहीं पे खत्म। अब इस पुरुष का वंश जो है इस महिला के साथ अब यहाँ से स्टार्ट होता है, ठीक है। तो यहाँ पे वेस्ट के लोग कुछ ऐसे यहाँ पे बोलते हैं, इनको इनको ऐसा लगता है कि भाई हम लोग इस चीज का आवाज नहीं उठाते हैं, ये है वो है, ठीक है। आगे देखो पैराग्राफ नंबर फाइव में ही, इन मैनी ट्रेडिशनल सोसाइटीज, है ना। <clears throat> अब देखो यहां से अब बहुत आसान हो जाएगा और सच में यहां से आप लोग के बोर्ड परीक्षा में सवाल रहती है, ठीक है, यहां से आप लोग के बोर्ड में सवाल रहती है और यही लाइन अभी आपको यहाँ पे जो दिख रहा है इसमें सवाल रहती है। इन मैनी ट्रेडिशनल सोसाइटीज, बहुत सारे पारंपरिक समाजों में, मतलब प्राचीन समाजों में जो कि पुराने ख्यालात के समाज है, जैसे इंडिया, बांग्लादेश, है ना, तो यहां सब क्या होता है, the relationship between mother and child, जो बच्चे और मां के बीच जो संबंध होता है is more important than the relation between husband and wife, है ना। जो बच्चे और मां का जो संबंध होता है ना, जिस लेवल का, मतलब पति और पत्नी के संबंध से भी ज्यादा बढ़ के बच्चे और मां का संबंध होता है, सिंपल बात ऐसा यहाँ पे बोला जा रहा है, ठीक है, कि पति और पत्नी के बीच कितना घनिष्ठ संबंध होता है। लेकिन जब एक बच्चे को मां जन्म दे देती है उसके बाद वो बच्चा और मां के बीच जो संबंध रहता है वो पति पत्नी से कहीं बढ़कर हो जाता है, ठीक है। इन सम इंडीड, है ना, लेकिन कुछ मामलों में बात करें, the child relationship with the rest of his family is as important और even more important than either, है ना। लेकिन कुछ मामलों में अगर बात करें, जो बच्चे का जो संबंध होता है उस परिवार के साथ, उसके पूरे परिवार के साथ भी बहुत इंपॉर्टेंट रहता है, या फिर बोले तो सबसे ज्यादा बढ़ के रहता है उस अपने परिवार से, है ना, परिवार के साथ भी उसका रिलेशन बहुत अच्छा होता है उस बच्चे का, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, a number of social uses may stress child relationship with rest of his kin group at expense of that with his parents, है ना। मतलब यहाँ पे बोला जा रहा है कि भाई नंबर ऑफ सोशल यूजेस की बात करें, अगर बहुत सारे ऐसे सामाजिक व्यवहार या रिवाजों की, की बात करें हैं कि जिसमें क्या होता है ना, जोर डालते हैं कि बच्चे का संबंध जो है ना अदर किंग ग्रुप है ना, किन ग्रुप का मतलब क्या होता है, जो और जो है परिवार में जो लोग हैं सगी संबंधी हैं उन सभी के साथ भी बहुत अच्छा घनिष्ठ संबंध होता है, ठीक है, उस पर जोर दिया जाता है। हिज अंट, अब देखो यहां से इंपॉर्टेंट है, ठीक है, यहां से इंपॉर्टेंट है। हिज अंट मतलब उसकी जो है, मतलब उसका जो है चाची जो होते हैं एंड अंकल, अंकल्स यानी चाची, चाचे, चाचा लोग जो होते हैं, may be permitted greater physical intimacy with him in public than his parents, है ना। मतलब यहाँ पे देखो बांग्लादेश के बारे में मेनली बात किया जा रहा है, बांग्लादेश के बारे में बात किया जा रहा है। वहां पे क्या होता है ना कि चाचा और चाची जो होते हैं उसका संबंध उस बच्चे के साथ ना बहुत ज्यादा हो जाता है, इतना कि अपने माँ बाप से ज्यादा चाचा और चाची उसको मानने लगते हैं, उसके साथ घनिष्ठ संबंध हो जाता है, ठीक है। तो ये वहां पे होते रहता है, ठीक है। आगे देखो, आगे यहाँ पे पैराग्राफ नंबर फाइव ही चल रहा है। इन मैनी ट्रेडिशनल सोसाइटीज, बहुत सारे समाजों में, पारंपरिक समाजों में, इन अफ्रीका एंड इंडिया, है ना, अफ्रीका और इंडिया में क्या होता है, द बायोलॉजिकल फैमिली, मतलब जो एक तरीके से बोला जाए तो बायोलॉजिकल जो फैमिली होता है, बोला जाए तो एक तरीके से मतलब ऐसे जैविक परिवार जो मतलब एकदम साफ सुथरा सही तरीके से रहने वाले लोग होते हैं, is deliberately weakened by enforce abstinence or actual uh, separation of parents in order to uh, strengthen the extended family. Thus, child are not born at the uh, whim of the parents, but the response to the border pressure of whole group. अब देखो यहाँ पे क्या बोला गया, ठीक है, कि कुछ पारंपरिक समाजों में क्या होता है, जैविक परिवार को मजबूत करने के लिए मजबूत संयम या माता-पिता के वास्तविक अलगाव द्वारा जैविक परिवार का जानबूझकर कमजोर किया जाता है। मतलब एक तरीके से यहाँ पे क्या होता है ना कि एक तरीके से परिवार को एक तरीके से थोड़ा सा अलग किया जाता है, छोटा-छोटा किया जाता है, ठीक है। इस प्रकार बच्चे माता-पिता के अपने निर्णय से पैदा नहीं होते बल्कि पूरे समूह के व्यापक दबाव से पैदा होते हैं। मतलब एक तरीके से बोले तो ब्रॉडर जो प्रेशर जो होता है ना माता-पिता पे, ठीक है, होल ग्रुप के कारण, सभी लोगों के कारण, तो उसके कारण बच्चे को जन्म देना पड़ता है। मतलब यहाँ पे बोला क्या जा रहा है, यहाँ पे बोला यह जा रहा है कि भारत में देखोगे यहाँ पे क्या होता है ना कि सब लोग पूछने लगते हैं, है ना, कब बच्चे, बच्चा कब होने वाला है, है ना, तो ये सब चीजें प्रेशर होती है और उसके कारण बच्चे को जन्म देना पड़ता है यहाँ पे, है ना। मतलब आ, कुछ आ, बोले बोला जाए तो कहाँ पे, बायोलॉजिकल फैमिली जहां जहां है वहां पे। अब देखो यहाँ पे अब क्या है, द वोमेन, ठीक है, पैराग्राफ नंबर सिक्स से स्टार्ट होता है, ठीक है। सिक्स बहुत इंपॉर्टेंट है और सिक्स बहुत आसान भी है। अब बस एक लाइन, मतलब ये वाला थोड़ा सा टफ लगेगा लेकिन उसके बाद आसान हो जाएगा ये, ठीक है, उसके बाद आसान काफी हो जाएगा। अब आ जाओ, देखो यहाँ पे क्या बोला गया, the women who
Satisfy the longings of her peers, है ना। ऐसा वोमेन, ऐसी महिला जो कि एक तरीके से संतुष्ट है, है ना, longings of her peers by producing the child they are all anxious to see, है ना। मतलब एक तरीके से जो महिला होती है वो एक तरीके से लॉन्गिंग्स ऑफ हर पीर्स, मतलब जो आकांक्षाएँ होती है, जो लालसाएँ होती है, अगर उसको पूरा कर देती है, है ना, कि बाय प्रोड्यूसिंग द चाइल्ड, बच्चे को जन्म देकर, जो जिसके लिए वो सब ललायित रहते हैं, सभी लोग एक तरीके से ललायित रहते हैं एक बच्चे के लिए, एक महिला जो होती है वो उसको बच्चे को जन्म देके पूरा कर देती है। Find her achievement celebrated in way, है ना, आ, है ना, वो, वो, वो अगर बच्चे को जन्म दी ना तो वो लगता है एक, एक अचीवमेंट है, कुछ हासिल की है वो महिला, है ना, ऐसा वहां पे सेलिब्रेट किया जाता है और उसको एक तरीके से सेलिब्रेट उत्सव के रूप में मनाया जाता है। इन द वे, इस तरीके से कि ड्रामे, ड्रामेटाइज हर सक्सेस, कि ये पूरा उसका एक उसका सक्सेस है, उसका यहाँ पे तरक्की है, उसका यहाँ पे क्या है, सफलता वो हासिल कर ली है, ऐसे वहां पे मतलब किया जाता है। मेनली क्या चीज कि भाई शोकेस किया जाता है, ठीक है। आगे देखो क्या है, among the few first person, है ना, कुछ पहले लोग जो होते हैं ना, account how this work in practice is this one from young Sylheti women. अब देखो यहाँ पे, यहाँ पे क्या है, सिलेटी वोमेन, सिलेटी महिला जो होती है, पहली कुछ महिला जिन्होंने इसका अनुभव किया है उसमें से यह एक सिलेटी महिला है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे सिलेटी वोमेन के बारे में बात होती है। अब देखो यहाँ पे, अब ये वाला पार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे सब्जेक्टिव क्वेश्चन मेनली आती है, यहाँ से सिर्फ इसी वाला पार्ट से देखो। If a girl is lucky, है ना, अगर एक गर्ल बहुत लकी है and her parents are alive, अगर उसके माता पिता जिंदा हैं, ठीक है, अगर कोई एक लड़की है, अब देखो अगर कोई लड़की होती है, अगर वो बहुत लकी है ना, बहुत ही मतलब भाग्यशाली है, और अगर उसके पेरेंट्स जिंदा रहते हैं, माता पिता अगर जिंदा है, मतलब माता पिता जी के घर से वो विवाहित होकर दूसरे घर आ जाती है, लेकिन अगर उसके माता पिता जी अपने उस घर पर जिंदा है, ठीक है, she goes to her mother's house, है ना, वो अपने माँ के घर चली जाती है, ठीक है। For the last few month of her pregnancy, अपने गर्भावस्था जब होता है ना, जब लास्ट अंतिम कुछ महीना बचता है, जब बच्चे को जन्म देने वाले रहती है और कुछ महीना जब बचता है तो वो अपने माँ के घर चली जाती है, ठीक है। And about the first three month of the baby's life, और बच्चा जब जन्म ले लेती है तो वहीं पे हो रहती है, बच्चा तीन मंथ का ऑलमोस्ट हो जाता है तब जाके वो वहां से आती है, ठीक है। There she get a lots of love and cares, है ना, वहां पे उसे बहुत सारा प्यार और बहुत अच्छे से सावधानी पूर्वक देख रेख किया जाता है, है ना। She is she is asked, उसे पूछा जाता है बार बार, what what would you like to eat, तुम्हें क्या खाने में पसंद है बोलो, है ना, क्या खाना चाहते हो, व्हाट डू यू फैंसी, तुम्हें क्या क्या चीज़ें चाहिए, क्या क्या तुम्हें, आपको क्या क्या पसंद है, ये सब चीज़ें वहाँ पे ना अपने माँ के घर उसको बार बार पूछा जाता है, इसलिए she gets proper care there, है ना, so that she want to go To her mother's house, है ना, मतलब उसका प्रॉपर वहाँ पे ख्याल किया जाता है, इसलिए वो वहाँ चाहती है कि वो वहाँ पे चले जाए, है ना। तो ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट था। आगे देखो पैराग्राफ नंबर सिक्स में ही क्या बोला जा रहा है, ऑल द टाइम, है ना, हर समय शी इज लुक्ड आफ्टर, हर समय उसको हर हमेशा देखरेख में रखा जाता है, निगरानी में रखा जाता है, देखरेख किया जाता है, है ना। The whole matter of pregnancy, और ये गर्भावस्था का पूरा जो मैटर होता है, समय जो होता है, इज वन ऑफ सेलिब्रेशन, ये एक तरीके से उत्सव के रूप में होता है। When the baby is born, जब बच्चे का जन्म होता है, it is an occasion of joy, और ये समय जो होता है उत्सव का होता है, जॉय का होता है, फॉर ऑल होल फैमिली, पूरे परिवार के लिए इस पल, ये समय जो होता है उत्सव का समय होता है, ठीक है। तो ये यहाँ पे बोला जा रहा है। अब आगे देखो, आगे बढ़ते हैं पैराग्राफ नंबर सिक्स में ही अभी आगे बढ़ते हैं। द उसके बाद क्या होता है, बच्चे का जो जन्म हुआ एकदम सब लोग एंजॉयमेंट में है। जब बच्चे को जन्म देने वाली रहती है महिला, वो चली जाती है अपने माँ के घर, और वहीं पे बच्चे का जन्म होता है, वहाँ पे तीन महीना जब तक वहीं पे रहती है, प्रॉपर केयर वेयर किया जाता है बच्चे का उसका, है ना। अब देखो क्या होता है, the naming ceremony is lovely, और पता है नामकरण है ना, जो नाम रखा वगैरह जाता है ना, वो भी बहुत प्यारा होता है, अच्छा उसको माना जाता है। It is held when the boy is seven days old, जब एक लड़का जो होता है ना, जब पैदा होता है और वो अगर सात दिन का हो जाता है तो नेमिंग सेरेमनी रखा जाता है। जैसे अपने यहाँ होता है ना, छठियार रखते हैं छः दिन पे, तो सिलहेट में क्या होता है, यानी बांग्लादेश में क्या होता है, सात दिन पे वो रखा जाता है, सातवां दिन, ठीक है, जब बच्चा सात दिन का हो जाता है, सेवन डेज ओल्ड, ठीक है। A new dress is brought for it, उसके लिए जब सात दिन का हो जाता है, नेमिंग सेरेमनी जब होता है ना, तो उसमें छठियार जो होता है उसमें एक तरीके से क्या होता है, आ, उसके लिए नया ड्रेस, नया कपड़ा खरीदा जाता है। And a new sari for the mother, और माँ के लिए नया नया साड़ी लाया जाता है, ठीक है। There is feasting and singing, feasting का मतलब भोजन भोजन वगैरह होते रहता है, भोज वगैरह होता है, गाना वगैरह चलते रहता है, लेट नाइट है ना, पूरे रातों रात तक, आ, रा, बहुत रात तक गाना वगैरह चलते रहता है। द वोमेन एंड गर्ल, जो महिलाएं होती है और जो लड़कियां होती है, गैदर इकट्ठा होते हैं, एंड सिंग सॉन्ग, और गीत वगैरह गाते हैं। होता है ना कि जब बच्चा वगैरह होता है तो सब लोग, लड़कियां महिलाएं सब लोग एकत्रित होकर गीत वगैरह गाते हैं, ठीक है, लोकल गीत वगैरह। उसके बाद देखो गार्लैंड, गार्लैंड्स का मतलब होता है माला, ठीक है, ऑफ टर्मरिक एंड गार्लिक, है ना, जो होता है अपने पास लहसुन, है ना, लहसुन और आदि का जो होता है क्या रहता है, ठीक है, लहसुन और हल्दी का जो होता है क्या चीज, माला बना के पहनाया जाता है। Who are worn to ward off the evil spirit, है ना, एविल स्पिरिट होता है जो एक तरीके से बुराइयां होती है ना, जो भी बुरी आत्माएं जो होती है उसको दूर भगा के रखें, इसके लिए उसे जो है ना माला पहना दी जाती है। That's when the name is chosen, और जब नाम चूज कर, कर लिया जाता है, the ceremony is held for the birth of boy and girl.
बच्चे का नामकरण चूज कर लिया जाता है। और ये जो सेरेमनी जो होता है, ये समारोह जो होता है, वो चाहे वो लड़का हो चाहे लड़की हो, दोनों के लिए होता है। ऐसा नहीं है भेदभाव नहीं किया जाता है, चाहे वो लड़का चाहे लड़की हो। ऑफ कोर्स, हाँ बिल्कुल, it is considered better to have a boy, बिल्कुल सही बात है कि भाई हर लोग चाहते हैं कि लड़का हो, लड़का होगा तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है। But the birth of girl is celebrated with the same joy by the women in the family, ठीक है। लेकिन अगर लड़की भी हो जाए ना, तब भी उतना ही खुशी के साथ, उतने ही अच्छे तरीके से हर एक महिलाओं द्वारा हर एक चीज़ों को आ, मतलब हर एक चीज़ों को मनाया जाता है त्यौहार को, ठीक है। We sit together eating paan and singing, है ना, हम लोग साथ बैठते हैं। यहाँ पे लेखिका बोलते हैं कि हम लोग जैसे वहाँ पे सिलहट में साथ बैठते हैं, आ, महिलाओं के साथ पान खाते हैं और गीत गाते हैं, है ना। Some of us might be young unmarried girls, और हम में से बहुत सारे ऐसे uh, भी लड़कियां हैं जिसका शादी नहीं हुआ है। अदर एज लेडी, और कुछ जो है uh, बहुत एज, बहुत उम्र दराज के uh, भी महिलाएं हैं, जैसे कि फोर्टी, फिफ्टी, चालीस साल, पचास साल की महिलाएं हैं। There are so many jokes, बहुत सारे जोक्स होते हैं, है ना, हंसी मजाक होते हैं। सो मच लाफ्टर, बहुत सारी मतलब हंसियाँ छूटती है, ठीक है, हंसी वाली बात रहती है। People look so funny eating paan and singing, है ना, बहुत लोग जो है ना बहुत uh, <laughs> क्या दिखते हैं, फनी दिखते हैं, अजीबो गरीब दिखते हैं, बहुत ही मजाकिया तरीके से दिखते हैं, अजीब लगते हैं दिखने में, है ना, मन तो करता है हंसने लग जाए, ठीक है, जब वो पान वगैरह खाते हैं और गीत गाते रहते हैं, है ना, कि खाई के पान बनारस वाला, ठीक है, <laughs> तो उस समय तो वो बहुत फनी लगता है। तो यहाँ पे लेखिका वही चीज कहते हैं, ठीक है। आगे देखो पैराग्राफ नंबर सिक्स में ही देखो क्या बोला जा रहा है, the man don't take much part, है ना, लेकिन पुरुष जो होते हैं वो ज्यादा कुछ इसमें भागीदारी नहीं लेते। आप देखोगे जब ये नेमिंग सेरेमनी अपने यहाँ भी होता है ना ये सब, तो आ, क्या होता है कि महिलाएं गीत गाती है, सिंगिंग करती है, ठीक है, पान वगैरह सब लोग, बहुत लोग सब लोग खाते हैं, ठीक है, लेकिन इसमें पुरुष वगैरह ज़्यादा हिस्सेदारी नहीं लेते हैं, पुरुष वगैरह बाहर भोज वगैरह में ध्यान देते हैं, ठीक है, गीत गाने वगैरह का काम सब महिलाओं का है, है ना, लड़कियों का है। They they may come and have a look at the baby, है ना, वो लोग uh, जो पुरुष होते हैं वो आते हैं और एक तरीके से बेबी को देखते हैं, बच्चे को देखते हैं। But the singing and gathering together at night it's all women, लेकिन uh, वो देखो पुरुष जो होते हैं वो क्या करते हैं, आते हैं बच्चे को देखते हैं, है ना, लेकिन जो महिलाएं होते हैं वो पूरा पूरा रात एक तरीके से भोजन करते हैं, साथ ही साथ एक साथ जुट के पूरा लेट नाइट तक, बहुत रात रात तक गीत गाते हैं, ठीक है। The song, और ऐसे गीत गाते हैं, the song are simple song, है ना, और सॉन्ग जो होता है, गीत जो होता है वो बहुत साधारण गीत होता है, which are rarely written down, जो शायद ही कहीं लिखा गया हो, वो सब नहीं होता है गांव देहात में जो चलते रहता है, जो गीत वगैरह आप देखोगे हर हमेशा कुछ ना कुछ किसी के यहाँ पे वो हॉर्न लग के वो बजते रहता है, तो वो सब गीत ना शायद ही, यहाँ पे लेखिका भी बोलती हैं कि ऐसा गीत वो लोग गाते हैं कि शायद ही वो गीत कहीं लिखा भी गया होगा, ठीक है। They are about the life.
lives of women in Bengal, ठीक है, बंगाल के जो है मतलब जीवन, महिलाओं के जीवन के बारे में वो बातें रहती है उस गीत वगैरह में, ठीक है। अब देखो आगे बढ़ते हैं, पैराग्राफ नंबर सेवन पे आते हैं, ठीक है, सेवन, सेवन पे, ठीक है। अब चलो सेवन नंबर पैराग्राफ को देखते हैं और इसमें क्या बोला जा रहा है। इसमें है among the reward of pregnancy in this case, है ना, और इस संदर्भ में अब यहां से भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, यहां से भी इंपॉर्टेंट है, यहां पे थोड़ा सा देखिए, ठीक है। Among the reward of pregnancy, pregnancy का एक पुरस्कार जो होता है, रिवार्ड जो होता है, इससे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आता है। In in this case, in this case, इस संदर्भ में, एज इन मैनी अदर्स, है ना, as in many other is that the women get to go home to visit her mother ancestors, है ना। प्रेगनेंसी का एक तरीके से उपहार, एक तरीके से रिवार्ड यही रहता है महिलाओं के लिए कि वो अपने अपने सिस्टर, अपने माँ, इन सब से मिले, वहां जाके रहे, ठीक है, ये उसके लिए रिवार्ड होता है। द नॉस्ट्राल्जिक टोन, है ना, मतलब जो वो होता है ना, पुरानी यादें जो होती है उसको कहते हैं नॉस्ट्राल्जिक टोन, है ना, मतलब जो पुरानी यादें वो पहले बचपन में वहीं रहा करती थी, बाद में तो शादी होके यहाँ आया, तो जब वो दोबारा से वहां पे जाएगी तो उसकी वो पुराने यादें ताज़ा हो जाएगी। ऑफ द डिस्क्रिप्शन, है ना, विच इज क्लियरली टिंग्ड, है ना, विथ रोज, और वो जो एक तरीके से हिट करेगा, एक तरीके से बोला जाए ना, तो वो एकदम से बहुत ही खुशहाल समय लग, लगने लगेगा कि वो उस चीज़ों को याद करके मन बहुत प्रसन्न हो जाएगा, है ना। Maybe the product of the contrast that this young women find in England, और ऐसा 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 जो है ना, ऐसा बोले तो मतलब ऐसा माहौल, ऐसा दृश्य, ऐसा समय, है ना, शायद ही इंग्लैंड में रहने वाले लोगों को मिलता होगा, है ना, जिस तरीके से सिलेटी वुमेन को मिलता है। देखिए, another of the Asian women who found a voice of Amrit Wilson books give a similar rosy picture of rearing a child in Bangladesh. देखो अनदर, देखो मतलब यहाँ पे एक और मिलता है, ठीक है, एक और एक महिला को एशिया, एक अनदर एक और एशियन महिला को ना मिलता है अमृत विल्सन का जो है ना क्या चीज, एक किताब मिलता है जिसमें ये बताया गया है कि एक बच्चे को पाला कैसे जाता है बांग्लादेश में, उसके बारे में किस प्रकार से पाला जाता है, उसका एक बहुत ही वास्तविक तस्वीर जो होते हैं ना वो यहाँ पे इस पुस्तक में बतलाया गया है, विल्सन के पुस्तक में, अमृत विल्सन के पुस्तक में। इन बांग्लादेश, बांग्लादेश में क्या होता है, children under the age of five और सिक्स, है ना, जो बच्चे होते हैं छः और पाँच और छः साल का, आप सोचो ना कितना मस्त स्टोरी है। अब देखो यहाँ से, है ना, मस्त स्टोरी है, यहाँ पे यहाँ वहाँ वगैरह कैसे होता है बच्चों का पालन पोषण वो देखो, है ना। अब देखो बांग्लादेश में क्या होता है, इन बांग्लादेश, बांग्लादेश में क्या होता है, children under the age of four, five और सिक्स, है ना, जो बच्चे पाँच और छः साल के अंदर होते हैं, are looked after by the whole family, पूरे परिवार के द्वारा उसका देख रेख ख्याल रखा जाता है, ठीक है। All the children Of the joint family are looked after together. और ज- पूरे जो बच्चे होते हैं ना, जॉइंट फैमिली एक तरीके से सभी लोग मिल मिलाप से ही रहते हैं, जॉइंट फैमिली रहते हैं, सब लोग का खाना भी एक साथ, रहना उठना सोना भी एक साथ है ना, उसको एक तरीके से सब बच्चों को एक साथ ही देखा जाता है। लुक टुगेदर मतलब एक तरीके से देखा जाना, ठीक है, मतलब उस सभी का ख्याल रखा एक साथ ही जाता है, ठीक है। आगे देखो पैराग्राफ नंबर सात ही चल रहा है, इसमें है they are taken to the pond for a bath perhaps by one daughter in law, है ना, मतलब एक डॉटर इन लॉ मतलब ये जो अ, महिलाएँ जो रहती है उसका क्या रहता है, उसका बहुत सारे और ननद रहते हैं, है ना, मतलब अ, जो भी अ, चार भाई हैं तो चारों की पत्नी है, ठीक है। तब यहाँ पे क्या करेगी, एक जाएगी पॉन्ड, मतलब एक तरीके से एक बहू क्या करेगी, वो जाएगी नदी मतलब तालाब जाएगी सभी बच्चों को नहलाने के लिए, ठीक है। And she bath them all, और वो सभी बच्चों को नहलाएगी, ठीक है। Then they all come in and sit down to eat, और फिर वहाँ से सभी आएँगे, है ना, सभी बच्चे आएँगे और फिर क्या करेंगे, बैठेंगे खाना खाने के लिए, ठीक है। Perhaps the youngest daughter in law had cook the meal, और शायद uh, जो यंगेस्ट डॉटर जो रहते हैं मतलब सबसे छोटी बहू जो रहती है वो खाना बनाती है, है ना, खाना को तैयार करती है। अनदर वुमेन फीड देम, और दूसरी एक महिला जो रहती है वो दूसरी एक बहू क्या रहती है, वो एक तरीके से सबको खिलाती है, ठीक है। मतलब यहाँ पे क्या हुआ कि एक महिला जो है, एक एक बहू जो है वो गई नहलाने के लिए, एक बहू तब तक खाना बना ली, दूसरी तीसरी बहू आई वो सबको खाना खिला दी, ठीक है। तो कितना आसान होता है सब मिलजुल के काम करना। As of playing the children play outdoor with natural object, और बच्चे लोग उसके बाद खेलते वगैरह हैं और वो नेचुरल ऑब्जेक्ट के प्राकृतिक चीज़ें होती है, मिट्टी से, ईटा से, है ना, पत्थर से, uh, लकड़ी से, वही सब चीज़ों से बच्चे लोग वहाँ पे खेलते हैं बांग्लादेश में। Here people say that Asian children don't play with toys, और यहाँ के लोग कहते हैं कि एशिया के जो लोग होते हैं ना वो लोग को खिलौनों की ज़रूरत नहीं है, है ना, यही नेचुरल ऑब्जेक्ट जो है प्राकृतिक चीज़ों से ही हम लोग खेल लेते हैं, ठीक है। इन बांग्लादेश, बांग्लादेश में क्या होता है, दे डोंट नीड टॉयज, है ना, उन्हें खिलौनों की ज़रूरत नहीं पड़ती साहब, है ना। बांग्लादेश में जितने भी लोग रहते हैं उन्हें खिलौनों की ज़रूरत नहीं होती है। आगे देखो, they make their own simple things, वो लोग अपना खुद का कुछ ना कुछ बना लेते हैं। जैसे होता है ना हम लोग ही कुछ ना कुछ मिट्टी का कुछ बना लिए, चूल्हा बना लिए या कोई चीज़ बना लिए, घर बना लिए। आप लोग में भी बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो कुछ ना कुछ ज़रूर किए होंगे बचपन में, अपना खिलौना की जगह पे कुछ चीज़ आप खुद से भी ज़रूर बनाए होंगे, या कुछ कुछ नेचुरल ऑब्जेक्ट कोई भी ऐसा चीज़ होगा, लकड़ी से, ईटा से, है ना, कोई गुड़िया को, कुछ ऐसे ऐसे चीज़ को आप एक तरीके से आ, खुद से जो प्राकृतिक में पाई जाती है उसी सब चीज़ों से कुछ ना कुछ आप करके जरूर खेलते होंगे, ऐसा कुछ है ना। बताइएगा नीचे कमेंट पहले करिए तो अभी ऐसा कौन सा चीज़ें हैं, ठीक है। और समझ में आ रही है ना सबको, सब कुछ क्लियर है ना?
अब चलो आगे देखो, बहुत अच्छा भी लगना है, ठीक है, बहुत आसान है ये सब। फिर देखो बच्चे जब खेलते हैं कुछ कुछ चीज़ों से, उसके बाद क्या करते हैं, इन आफ्टरनून मतलब दोपहर में क्या करते हैं, they love to hear रूपतोका, है ना, वो रूपतोका सुनना चाहते हैं बचपन में, बहुत अच्छा उनको लगता है रूपतोका। रूपतोका क्या होती है, एक होती है फेरी टेल्स, क्या होता है, एक होता है परियों की कहानी, परियों की कहानी को फेरी टेल्स कहते हैं, ठीक है। बच, बच्चे लोग जो है ना रूपतोका सुनते हैं। Maybe there in favourite aunt, there is a favourite aunt, एक अंट होती है, मतलब बहुत प्यारी आंटी जो होती है, चाची होती है। She tells them these stories, और वही कहती हैं ये सारी कहानियाँ। तो यहाँ पे बोलेगा रूपतोका टेल्स बाय डैश, तो हिज फेवरेट अंट है ना, चाची जो होती है वो सुनाती है रूपतोका। रूपतोका क्या होता है, फेरी टेल्स होता है, परियों की कहानी होता है। बट एट नाइट, लेकिन रात में क्या होता है, बच्चे तो दिन भर इधर उधर किसी के पास रहे, लेकिन रात में क्या होता है, व्हेन दे गेट स्लीपी, जब उसे नींद आती है, जब उसे सोने का मन होता है बच्चे को, they always go to their mothers and sleep in their embrace. तब वो जब उसे नींद आती है तो वो निश्चित रूप से माँ के पास चला जाता है और माँ के बाहों में, माँ के आंचल में, एम्ब्रेंस में वो सो जाता है, ठीक है। But other women do help a lot, लेकिन साथ में दूसरी महिलाएं भी बहुत मदद करती है ना। देख रहे हो कितनी महिलाएं महिलाएं मिल से सब एक बच्चे को पालते हैं, एक दो बच्चे चार बच्चे को पालते हैं। इनफैक्ट, और वास्तव में they have such a stronger relationship with the child, है ना, और सच में कि वो अलग अलग महिलाएं जो है वो भी बच्चे के साथ एक घनिष्ठ संबंध में रहते हैं। That it is not uncommon, ये बिल्कुल भी असाधारण नहीं है, of them to call big mother and small mother. वो उसे कहने में कोई भी शंका नहीं है, कुछ भी दिक्कत नहीं है कि वो बच्चे जो होते हैं माँ को बड़ी माँ और छोटी माँ के नाम से जानते हैं। एक एक माँ को बड़ी माँ, एक माँ को छोटी माँ कहती हैं, ठीक है, कहता है बच्चा, तो इसमें भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। अब आगे देखो पैराग्राफ नंबर एट स्टार्ट होता है। अब चलो एट नंबर पैराग्राफ को अब हम लोग अच्छे से समझते हैं, बस ध्यान से आप लोग देखिएगा। हाँ जी, तो अब आते हैं पैराग्राफ नंबर आठ पे और देखो यहाँ पे क्या बोला जा रहा है। पहला लाइन से समझिएगा, बहुत आसान है, बस थोड़ा सा और देख लो, बस चैप्टर खत्म हो जाएगी, फिर हम आपको एक बार शॉर्ट में ना सारा कुछ समराइज कर देंगे, ठीक है, आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगी। देखो, all techno technological changes cause social problem, जितने भी एक तरीके से टेक्नोलॉजिकल चेंजेस, मतलब जो भी एक तरीके से हम लोग बोले ना टेक्नोलॉजी में जो भी चेंजेस होते हैं, तकनीक में जो भी परिवर्तन होती है, सब कुछ सामाजिक समस्याएं खड़ा करती है, कारण बनते हैं, ठीक है। The impact of western medicine, western medicine जो है, जो मतलब पश्चिमी देशों से ये मेडिसिन जो दवाइयाँ वगैरह आई है ना, ये जो अंग्रेजी दवाई वगैरह आई, ये सब क्या है, in traditional societies is one of the most problematic area of modernization. Modernization का मतलब आधुनिकीकरण का एक सबसे प्रॉब्लम वाली चीज है। दी प्रेस्टीज है ना, प्रेस्टीज का मतलब होता है प्रतिष्ठा, है ना, प्रेस्टीज Of the white coat, white coat is enormous, है ना। जो व्हाइट कोट वाले लोग होते हैं, यानी डॉक्टर लोग जो होते हैं, डॉक्टर नर्स ये सब वाले लोग जो होते हैं ना, उसका प्रतिष्ठा बहुत इनॉर्मस होता है, बहुत ज़्यादा होता है इन सब जगहों पे, ठीक है। आ, मतलब ट्रेडिशनल सोसाइटीज़ वगैरह में। The respect of their miraculous hypodermics, miracular hypodermics का मतलब होता है एक तरीके से साइंटिस्ट का ये जो uh, सुई वगैरह होता है ना, मतलब वो जो uh, सुई वगैरह होता है ना, उस सब का एक तरीके से बहुत ज़्यादा uh, क्या रहता है, रिस्पेक्ट यहाँ पे बहुत ज़्यादा अपने लोग के यहाँ, अपने लोग में बांग्लादेश में यहाँ पे क्या है, बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट बढ़ता है, ठीक है, टोटल रूप से। The pressure of expectation make for aggressive and dramatic uh, procedure even when the health status of the patient is too poor uh, to uh, withstand them, ठीक है। एक तरीके से प्रेशर जो होता है ना इसका, इसमें देखो बहुत ज़्यादा लोग भरोसा करने लगे हैं इस जादुई सुई पर, ठीक है। मिरेकुलस हाइपोडर्मिक्स का मतलब क्या होता है, जादुई जो सुई होती है उस सब पे डॉक्टर नर्स इन सभी लोगों पे बहुत ज़्यादा भरोसा हो गया है। क्या होता है ना कि जब एक पेशेंट का स्थिति बहुत ज़्यादा गंभीर होता है और ऐसा स्थिति जब वो रुक नहीं सकता, जब वो संभल नहीं सकता, तब भी लोग एक तरीके से लगे रहते हैं और वो एक तरीके से वो अलग टाइप का वो दृश्य बन जाता है, चूँकि लोगों को भरोसा रहता है कि शायद कहीं वो बच जाए इस इलाज पाते इस डॉक्टर डॉक्टर से, है ना, इस दवाइयों से, तो वो एक तरीके से ड्रामेटिक सीन बना रहता है, ठीक है। अब आगे देखते हैं एट नंबर में ही क्या बोला जा रहा है, एलोपैथिक डॉक्टर जो होते हैं इन पीजेंट, किसानों किसानों के कम्युनिटीज में, मतलब किसानों के समुदाय से जो एलोपैथिक के डॉक्टर होते हैं, ठीक है, ये अंग्रेजी जो डॉक्टर होते हैं, are dependent upon expensive drug, वो लोग बहुत महंगे महंगे दवाइयों पर डिपेंडेंट हैं, मतलब आश्रित हैं महंगे महंगे दवाइयों पर। Sparkling equipment and lot of electricity, बहुत सारी चमकने वाली जो अलग अलग जो है ना औजारें होती हैं, इक्विपमेंट होती हैं, और उसमें बहुत सारी बिजलियां लगती है। Most of which they have not got in sufficient quantity, है ना, और उनमें से क्या होता है, most of which they have not got in sufficient quantity, और उनमें से मतलब उन लोगों के पास बहुत ज़्यादा संख्याएं में वो सारे उपकरण, हर एक चीज़ नहीं उपलब्ध होती है। Where foreign aid has established that temple of our religion, और वही बोले तो फॉरेन एड जो है, विदेशी जो है एक तरीके से एड जो था ना, आ, मतलब जो सहायता हुआ उससे एक तरीके से हम लोग बोले तो एक मंदिर बनाया गया हॉस्पिटल नामक, ठीक है, द हॉस्पिटल है ना, it must make a ritual display of its power with horrible result, है ना। लेकिन एक तरीके से सही बात करें तो ये मंदिर जो बनाया, ये हॉस्पिटल जो बनाया, इसके क्या हुआ, इससे हम लोग को एक तरीके से परिणाम के, इससे हमें बहुत अच्छा भी लगा और बहुत भयानक परिणाम, बहुत अच्छा परिणाम भी निकला और बहुत ही भयानक परिणाम भी निकला, हॉरिबल रिजल्ट भी इसका निकला, ठीक है। अब देखो एक कहानी आप यहाँ पे सुनते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे एक ना बहुत अच्छा से यहाँ पे एक स्टोरी बताते हैं क्या हो रहा था एक हॉस्पिटल में, बहुत बड़ा हो बड़ा हॉस्पिटल में क्या होता है उसके बारे में बात करते हैं, ठीक है। देखो शीला किसिंगर जो है ना, शीला किसिंगर जो है ये क्या करते हैं, visited an enormous modern hospital, बहुत बड़ा आकर्षित एक बड़ा सा हॉस्पिटल में, आधुनिक हॉस्पिटल में वो जाते हैं बंटू पेशेंट से मिलने के लिए in South Africa, South Africa में। And this is what she saw, और देखिए उस बंटू पेशेंट uh, के वाले उस हॉस्पिटल में क्या हाल होता है, ठीक है, उस हॉस्पिटल में क्या हाल होता है ये चीज देखिए। The deliveries, the delivery ward was full of groaning and wailing women, है ना, जो डिलीवरी वार्ड था जहां पे बच्चे को जन्म दिया जाता है वहां पे महिलाएं जो है करा रही है, चिल्ला रही है, चीख रही है। द मेजोरिटी लेवरिंग एलोन, और उनमें से ज्यादा महिलाएं अकेले चिल्ला रही है, उसको देखने वाला भी कोई नहीं है, ठीक है। देखिए oxytocin drip and pumps were in wide spread use, है ना। ऑक्सीटोसिन ड्रिप जो होता था, ये दवाई का नाम है, पंप्स जो है ये सब क्या है, मतलब ये सुई और ये दवाइयाँ जो रहती है ये ऐसे ही बहुत ज़्यादा संख्या में वहाँ पे यूज़ किया जा रहा था उस मॉडर्न हॉस्पिटल में। This was the meeting palace of the old Africa and the new technology of the best, है ना। और बोले तो ये अफ्रीका भी एक तरीके से पिछड़ा जगह है, ठीक है। अफ्रीका में भी बात करें, ये पुरानी अफ्रीका और वेस्ट का जो है नया टेक्नोलॉजी, इस दोनों का मिक्सचर वहाँ पे देखा जा सकता है कि वो कैसे पुराने लोग, मतलब पुराने ख्यालात के लोग के साथ ये नया नया टेक्नोलॉजी यूज़ किया जा रहा था। इसका परफेक्ट एग्जाम्पल उस बंटू हॉस्पिटल, मतलब बंटू पेशेंट के हॉस्पिटल में दिख रहा था। Pools of bloody lay on the floor, और ये जो एक तरीके से खून की जो पूल्स है, धाराएं जो है वो फ्लोर पे, यानी एक तरीके से फर्श पे, लाइक सेक्रीफाइस सेक्रीफाइशियल सेक्रीफिशियल आउटपोरिंग, जैसे कि उस पर किसी का बलि दिया गया हो, किसी का जान लिया गया हो, वैसे खून लथपथ इधर उधर फैला हुआ है फर्श पे, जमीन पे, है ना। वो खून इस तरीके से इस हालात में हॉस्पिटल था। एंड बंटू नर्स, और वहाँ पे जो बंटू हॉस्पिटल में जो नर्स वगैरह जो थी, were happy to leave them there as a witness to the blessing of the earth. और वो उस खून को जो बंटू नर्स, जो वहाँ पे नर्स लोग जो थी, साफ सफाई देख रेख वगैरह के लिए जो होती है नर्स, वो क्या कर रही थी, वो क्या ये रही थी कि वो कर ये रही थी कि वो बस उस खून को वैसे ही छोड़ दे रही थी कि जैसे लग रहा था कि वो बस खून जो है ना, मतलब धरती माता का एक तरीके से आशीर्वाद है, वो इस तरीके से इस तरीके से वो छोड़ दे रही थी। खून वगैरह साफ नहीं, हॉस्पिटल क्या होता है, साफ सुथरा जगह होना चाहिए वहां पे। While they busied themselves with technology, uh, sophisticated modern equipment and ignored the laboring women, ठीक है, एज फार एज पॉसिबल। और वो जो बंटू नर्स वगैरह जो थी ना, वो क्या कर रही थी, अपने आप को बिजी रख रही थी, व्यस्त रख रही थी अपने आप को टेक्नोलॉजी, नया टेक्नोलॉजिकल sophisticated modern equipment, नए नए जो आविष्कार वाले आधुनिक आधुनिक जो मशीनें थी उस सब के में बिजी होके वो इग्नोर कर रही थी, जितना हो सके उस सारी महिलाओं को इग्नोर करना उतना वो पॉसिबल कर रही थी। Which it was not so difficult to do as they did not speak the same language anyway, है ना। और ये बंटू नर्स आसानी से कर लेते थे कि उन सारी महिलाओं को चीखने कराने दे रही थी, एकदम उसके बात नहीं सुनना, क्योंकि ये कर सकती थी, उसके लिए आसान था ये, क्योंकि वो सेम भाषा नहीं बोलती थी। जो पेशेंट अलग भाषा बोल रही है, नर्स अलग भाषा बोल रही है, दोनों का लैंग्वेज दोनों को आता नहीं है, ठीक है, इसलिए आराम से इग्नोर कर सकते हैं बातों को, ठीक है। तो यही यहाँ पे बताया गया है। आगे चलो, आगे देखते हैं, ठीक है। अब आगे देखते हैं पैराग्राफ नंबर एट में ही आगे यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, birth was very far from normal here. यहाँ पे जो साधारण जन्म जो होता है ना उससे बहुत अलग यहाँ पे जन्म हो रहा था। And it was conducted in such way that I had seen before in American hospital catering for black clinic patient from a large urban ghettos. ऐसा स्थिति हम कभी तभी देखे थे जब अमेरिका में हॉस्पिटल में काले लोगों के लिए जो क्लिनिक बनाया गया था, वहाँ पे जिस तरीके से जो झुग्गी झोपड़ियों से आने वाले लोग जो थे, छोटे-छोटे शहरों से गरीब लोग जब आने वाले थे, काले काले लोग जो आते थे हॉस्पिटल में क्लिनिक में इलाज करवाने, उन लोगों के साथ जैसा व्यवहार किया जाता था वैसा व्यवहार आज यहाँ पे देखने को मिला शीला किनिंजर को, ठीक है। Impersonal conveyor belt obstetrics accompanied by plethora of technical innovation and machinery. अब यहाँ पे uh, अब यहाँ पे देखिए क्या बोला जा रहा है। यहाँ पे बोला जा रहा है कि तकनीकी नवाचारों और मशीनों की uh, अधिकता के साथ अव्यक्तित्व कन्वेयर बेल्ट प्रस्तुति, मतलब एक तरीके से बोला जाए तो यहाँ जो बच्चे का जो जन्म हो रहा था ना, यहाँ पे हम लोग देख रहे थे कि बहुत सारे, इतने सारे तकनीक, इतने सारे टेक्नोलॉजी के होते हुए भी अमानवीकृत हो रहा था। व्यक्ति व्यक्तित्व के रूप में व्यक्तित्व किसी के पास था नहीं, सब लोग एक तरीके से जो भी प्रसूति थी, मतलब जो भी बच्चे को जन्म देने वाली थी, वो सभी को ऐसे ही छोड़ दिया जा रहा था, जबकि हर एक टेक्नोलॉजी, हर एक सुविधाएं उपलब्ध है लोगों के दिक्कत के कारण। अब देखो आगे नाइन नंबर पैराग्राफ में क्या है, बहुत आसान है, बहुत आसानी से खत्म भी हो जाएगी, छोटा सा बाकी है, थोड़ा सा है, देख लो अच्छे से, ठीक है। और उसके बाद हम आपको समराइज कर देते हैं पूरा, ठीक है। आज जब ये चैप्टर पे लगे हो तो आधा पे मत छोड़ो, एकदम के एकदम आज खत्म ही कर लेते हैं, ठीक है। आ जाओ, देखो क्या बोला जा रहा है इसमें है, if we have a turn birth from climatic personal experience into a personal disaster. अगर हम लोग ना एक तरीके से इस जो जन्म होता है इसको एक तरीके से, एक तरीके से बोला जाए ना तो मतलब इस अनुभव को, इस क्लाइमेटिक पर्सनल एक्सपीरियंस, ये जो है ना, ये जो, ये जो परिवर्तन होता है इसको, इसको अगर हम लोग अपना अनुभव को, इसको अगर हम लोग क्या बदल ले, आपदा में बदल ले, डिजास्टर में बदल ले, it's matter little that the result is more likely to have a live child, है ना। और तब उसके बाद मतलब ये जरूरी नहीं कि वो बच्चा मतलब जीवित, अ, हो या नहीं हो, ठीक है। तो मतलब उसके बाद जरूरी नहीं है कि बच्चा वो जीवित ही हो सकता है, नहीं भी हो सकता है, ठीक है। अब देखो आगे क्या बोला जा रहा है, अब यहाँ से अच्छे से समझ में आएगी। देखो, women will not, uh, not long continue to offer up their bodies and mind in such brutality. महिलाएं जो होगी वो अब आगे ज्यादा समय तक वो ऑफर नहीं करेगी अपना शरीर को इस और अपने दिमाग को ऐसे ऐसे क्रूरता से, है ना। लोग जैसे जो होता है ना कि मतलब अमेरिका में, यूएस में, वहाँ पे क्या होता है कि मतलब बच्चा को जन्म अपना महिला देगी, वो जानेगी अपना जैसे करना हो, हॉस्पिटल अकेले जाए वहाँ पे अपना दे। तो ऐसा जो क्रूरता हो रहा है ना, तो महिलाएं अपना शरीर और अपना दिमाग नहीं ऐसे देगी। Specially if there is no one at home, जब कोई घर में नहीं रहेगा, टू वेलकम द चाइल्ड, उस बच्चा जब बच्चा दे के वो महिला बच्चा लेके आई, उसको वेलकम करने के लिए, उसको स्वागत के लिए, उस बच्चे को स्वागत के लिए अगर कोई नहीं रहे, to praise the mother for the, uh, courage and help, uh, her raise it, और उस महिलाएं, महिला जो इतना म, एक तरीके से करेज, हिम्मत वाला काम की है, उसको हिम्मत देने के लिए, उसको आगे बढ़ाने के लिए कोई नहीं रहे, तो महिलाएं अपना शरीर, अपना ये दिमाग उस चीज़ों में नहीं लगाएगी। In fact, uh, peasants community are, uh, more level headed and, uh, skeptical, uh, of us and our method than we realize that they have, uh, resist the intrusion of our, uh, chromium plate technology more successfully than we like to think, है ना। देखिए इवन यहाँ पे बताते हैं लेख का कि देखो यहाँ पे क्या होता है ना कि ये मॉडर्न, मॉडर्न जगह से थे, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया से थे, तो यहाँ पे क्या होता था कि मॉडर्न जगह पे था, टेक्नोक्रेट सोसाइटीज था, वहाँ पे क्या होता है भाई, बनावटी चीज़ें हैं, लोग, अ, वेलकम करने के लिए नहीं है, तो एक महिला जो होगी ना आगे शरीर, अपना शरीर और अपना दिमाग नहीं दे सकती है इतने दिनों तक, जब वो इतना हिम्मत बहादुरी वाला काम करके आए, उसकी प्रशंसा करने के लिए भी कोई नहीं रहे। वो बोलती हैं कि पीजेंट्स कम्युनिटी जो होते हैं, जो किसानों का जो समुदाय होता है, वो भी हमसे कहीं जा कहीं बहुत ऊपर है, ठीक है, वो, अ, वो भी कहीं ना कहीं ऊपर है, और वो किसान के स-, अ, किसान के स-, जो कम्युनिटी के लोग हैं, उनके समुदाय के लोग, वो अब, अ, क्या कर रहे हैं, संदेह कर रहे हैं हमारे किस पे, ये क्रोमियम प्लेट वाला टेक्नोलॉजी पे, ये सब पे एक तरीके से संदेह कर रहे हैं, ठीक है। अ, घुसपैठ का विरोध किया है, मतलब ये क्रोमियम प्लेट वगैरह जो लगाया जा रहा है, इस सब का कहीं ना कहीं किसान लोग विद्रोह किए हैं, इसका विरोध किए हैं। आगे देखो, they know that dead attend to frequently in traditional birth palace. अब देखो बहुत आसान है यहाँ से, ठीक है, क्या है, किसान लोग जानते हैं कि मृत्यु जो होता है अटेंड टू फ्रिक्वेंटली, बहुत जल्दी आ जाता है in the traditional birth palace. प्राचीन मतलब एक तरीके से पुराने तौर तरीके से अगर बच्चे को जन्म दिया जाए ना पारंपरिक, अ, तौर तरीके से, तो वहाँ पे मृत्यु जल्दी आ जाता है। बट दे आल्सो नो, लेकिन वो निश्चित रूप से ये भी जानते हैं कि डैट की there are worse faith, uh, faith than death, है ना, भाग्य, अ, मृत्यु से भी बढ़कर कोई चीज़ है तो वो भाग्य है, फेथ है, फेथ भाग्य है, ठीक है। तो ट्रेडिशनल सोसाइटीज में लोग भाग्य पे बहुत ज़्यादा भरोसा करते हैं। अ, नेवरदलेस, है ना, मतलब एक तरीके से आ, बोला जाए तो मतलब भाग्य है। और फिर भी अगर बात करें all that stop our technology from reaching into every huts and hovels, है ना, मतलब जो हमारा जो टेक्नोलॉजी है, ठीक है, ये इसलिए मतलब ये यहाँ पे Germaine Greer जी लिखते हैं कि फिर भी जो हमारा टेक्नोलॉजी है, जो हमारा तकनीक है, वो हर एक झुग्गी झोपड़ी तक, हर एक झुग्गी झोपड़ी तक नहीं पहुँच पा रहा है, ठीक है। इसके पीछे मात्र एक रीजन है पॉवर्टी, गरीबी मात्र एक रीजन है, ठीक है। The culturally hegemony of western technology is total, मतलब एक तरीके से बोला जाए ना तो पश्चिमी प्रौद्योगिकी का जो है सांस्कृतिक आधिपत्य पूर्ण है, मतलब एक तरीके से सब जगह वेस्टर्न मेडिसिन, वेस्टर्न इक्विपमेंट, इसका आधिपत्य चल रहा है, एक छत्र राज चल रहा है, ठीक है। लेकिन गरीबी एक ऐसा चीज है जिसको जो कहीं ना कहीं बहुत सारी चीजों को रोकती है। अब देखो यहाँ पे पैराग्राफ नंबर टेन, अब देखो इसमें क्या बोला जा रहा है, आराम से समझो। The voice of few women raise in warning can not be heard over the humming and throbbing of our machine. देखो जो आवाजें थी, जो महिलाओं ने रेज किया, उठाया, वार्निंग मतलब एक तरीके से वार्निंग देते हुए, ठीक है, एक तरीके से चेतावनी देते हुए, कैन नॉट बी हियर्ड, सुना नहीं गया, over the humming and throbbing, जो गड़गड़ाहट थी, जो आवाज़ें थी अपने मशीन का, हम लोग का जो मशीन था उसका आवाज़, गड़गड़ाहट, उस सब के पीछे ना कहीं ना कहीं मतलब नहीं सुनाई दिया। मतलब हम लोग अपने जीवन में इतना बिजी थे कि जो महिलाएं ने चेतावनी के लिए आवाज़ उठाए उन सभी पे भी हम लोग सही से ध्यान नहीं दे पाए, ठीक है। Which is probably just as well, और ये वैसा ही है जैसा for if we succeed in crushing all pride and dignity out of child bearing, है ना। और ये वही है जो uh, ये ये वैसा ही है जैसे कि एक बच्चे को जन्म देना जो है ना, उसका जो गरिमा होता है और उसका जो प्राइड होता है, उसका जो एक तरीके से गर्व होता है, ठीक है, गर्व, प्राइड और डिग्निटी यानी गरिमा, इसको एक तरीके से हम लोग क्रश कर देते हैं, कुचल देते हैं, ठीक है, वैसा ही है, ठीक है, कि महिलाओं ने चेतावनी के लिए आवाज़ उठाई लेकिन उस आवाज़ को हम लोग नहीं सुन पाए, ठीक है। The population explosion explosion will take care of itself, और ऐसे स्थिति में जनसंख्या विस्फोट खुद ही फिक्र कर लेगा, ठीक है, जनसंख्या विस्फोट जो है ना खुद ही फिक्र कर लेगा कि भाई अब आगे क्या होना है, ठीक है। मतलब जो महिलाओं ने चेतावनी दे रही है कि मतलब क्या हो रहा है उन लोगों के साथ, कि भाई जब बच्चे को जन्म दे के आती है कोई स्वागत करने के लिए तक नहीं रहता है। तो ये अपना कुल मिला के क्या हुआ भाई, पूरा चैप्टर हुआ अपना, ठीक है, कंप्लीट चैप्टर हुआ। अब आ जाओ हम शॉर्ट में एक बार रिवाइज करवा देते हैं, कंप्लीट रिवाइज करवा देते हैं, ठीक है, एक बार शॉर्ट आपको रिवाइज करवा देते हैं कंप्लीट सारा चीज। लेकिन उससे पहले आप सभी लोगों को अगर ये वीडियो सच में अच्छा लगा है तो आप इसको कम, इस, इस, इस वीडियो को लाइक कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, है ना। अब आते हैं इसको शॉर्ट में समझाते हैं। देखो ये जो चैप्टर है, ये जो चैप्टर है सबसे पहले ये लिखा किसके द्वारा गया है, ये लिखा गया है Germaine Greer जी के द्वारा, जो खुद ऑस्ट्रेलिया से थे, ठीक है, ठीक है, जो एक, जो खुद कहाँ से थे, ऑस्ट्रेलिया से थे। अब यानी कहने का मतलब क्या है कि भाई ये मॉडर्न जमाने से हैं, ठीक है, ऐसे जगह पे जहाँ पे टेक्नोक्रेट सोसाइटी हैं, बनावटी समाजें हैं। हम लोग तो भाई कितने अच्छे जगह पे इंडिया से रहते हैं, बांग्लादेश में रहते हैं, है ना। तो यहाँ पे मेनली जो चर्चा किया गया वो बांग्लादेश के बारे में। हम इंग्लादेश, इंडिया और बांग्लादेश हम क्यों बार बार बोल रहे हैं, इसलिए क्योंकि ये कहानी, ये जो Germaine Greer जी जो गए थे ना वो बांग्लादेश में, और वहीं के बारे में मुख्य रूप से ये लिखते हैं, ठीक है। ये लिखते हैं कि एक बच्चे का जो जन्म होता है तो वो किस प्रकार से बांग्लादेश में एक तरीके से एक त्यौहार के रूप में होता है। सभी लोग एकदम से नेमिंग सेरेमनी रखा जाता है, लोग एक जो लोग जो है महिलाएँ लड़कियाँ सब इकट्ठा होते हैं, गीत गाते हैं, पान खाते हैं, भोजन होता है, भोज होता है ना। पुरुष भी एक तरीके से ज़्यादा इसमें इन्वॉल्व नहीं रहते हैं, लेकिन वो लोग भी एक तरीके से बच्चे को देखने आते हैं, है ना। ऐसा ऐसा गीत गाया जाता है, खुशियों का माहौल होता है जो शायद ही कहीं देखने को मिले, ऐसा माहौल बांग्लादेश में वो मिलता है, है ना। बच्चे का जन्म के सातवां दिन वो त्यौहार होता है ना, वो फंक्शन रखा जाता है, वो सेरेमनी, वो समारोह रखा जाता है, चाहे वो लड़की हो या लड़का हो, कोई भेदभाव नहीं, सबके लिए ये रखा जाता है, है ना। उसके बाद यहाँ पे बोलते हैं कि ऐसा चीज़ कहाँ पे इंग्लैंड में, कहाँ पे टेक्नोक्रेट सोसाइटीज़ में मिल सकती है, जबकि वहाँ पे क्या होता है ना, वहाँ पे क्या होता है कि टेक्नोक्रेट सोसाइटीज़ में कि एक माँ, एक माँ ने बच्चे को जन्म दिया, लेकिन उसको स्वागत करने के लिए, उस बच्चे को स्वागत करने के लिए उस माँ ने जो हिम्मत वाला काम किया, उसको एक तरीके से आगे प्रशंसा करने वाले, उसको आगे बढ़ाने वाले लोग वहाँ पे नहीं रहते हैं, तो वहाँ पे क्या होगा। जबकि अपने लोग के समाज में ट्रेडिशनल सोसाइटीज़ में क्या होता है कि एक तरीके से बच्चे का जो एक, एक महिला का जो प्रेगनेंसी का दौरान जो होता है ना, बहुत ज़्यादा ख्याल रखा जाता है। वो अपने माँ के घर चली जाती है ताकि वो उसको प्रॉपर टेक केयर किया जा सके, उसे प्रॉपर देख रेख किया जा सके, है ना, प्रॉपर उसका वहाँ ख्याल रखा जाता है, ठीक है, क्या चाहिए उसको, क्या पसंद है, हर चीज़ों का ख्याल रखा जाता है। तो इसलिए एक महिला जो होती है घर चली जाती है अपने माँ के, है ना, एक तरीके से प्रेगनेंसी का उसके लिए वो रिवार्ड बन जाता है। तो कुल मिला के बात करें ना तो ओवरऑल आप समझ गए कि इस चैप्टर में क्या बात किया गया। अब आपसे ना कोई भी सवाल अगर इस चैप्टर से आएगा ना तो आप आसानी से आप उसको अच्छे से बतला सकते हैं। अब बोलो, क्या आपको ये चैप्टर पूरे अच्छे से समझ में आया? आप नीचे कमेंट करो, अच्छे से डिटेल में लिखो, बतलाओ हमें पहले कमेंट करके, ठीक है। इस क्लास के बाद, लाइव चैट के बाद नीचे में आपको दिखेगा, ठीक है, कमेंट सेक्शन, वहाँ पे आप अच्छे से कमेंट करो ताकि हम आप सभी लोगों का कमेंट अच्छे से बाद में पढ़ें और देखें कि भाई आप लोगों को कैसे समझ में आए। ये एक टफ चैप्टर जिसको बहुत सारे लोग अजीब तरीके से पढ़ाते हैं, बच्चे को नहीं समझ में आती है। हम कोशिश के जितना आसान इसको बना सके, ठीक है, एज इट इज़, जैसे कि अभी हम आपको सारे चैप्टर्स पीछे का जो पढ़ाए हैं सब कुछ बहुत आसान बना दिए हैं। पहले के सारे चैप्टर्स के लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, प्लेलिस्ट का लिंक है, आप जाके एक एक चैप्टर को अच्छे से देख सकते हैं। सारा लाइन बाय लाइन हम आपको डिटेल से पढ़ा रहे हैं, ठीक है। और आगे अब जब मिलेंगे तो इसके ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव क्वेश्चंस को हम लोग देखेंगे, ताकि बहुत स्ट्रांग अपना ये तैयारी हो और पूरे अच्छे से पूरा इंग्लिश का भी सारे चैप्टर्स जो बाकी है वो भी हम आपको वीडियोस ला देंगे। तो डोंट वरी, इसके लिए आप परेशान ना हो, हम है ना हर चीज़ अच्छे से करवा देंगे, ठीक है। चलो यहाँ तक रहने देते हैं। आप लोग क्या करो, अब education baba app जो है अपना education baba app आप इंस्टॉल करो, प्ले स्टोर पे, अ, जाओ, सर्च करो education baba, अपना ऐप मिल जाएगा, उसको डाउनलोड कर लेना और वहाँ पे आपका सारा बैच जो है 2024 का 25 का है ना, जो भी बैच वगैरह है वो सब चीज़ आपको वहाँ पे मिल जाएगी और आप अच्छे से क्लास कर सकते हैं, अपने बोर्ड परीक्षा की पूरी तैयारी घर बैठे संभव रह सकती है, है ना। और जहाँ पे और ज़्यादा डेप्थ में और ज़्यादा डिटेल्स हम आप, हम लोग आपको पढ़ा रहे होंगे, ग्रामर हर चीज़ों को, ठीक है। तो आप जाइए education baba app इंस्टॉल करिए और वहाँ से अपने सारे सब्जेक्ट की तैयारी आप कर सकते हैं, साइंस कॉमर्स आर्ट्स की, है ना। तो आप जाइए ऐप इंस्टॉल कर लीजिए और साथ ही साथ जाते जाते नीचे कमेंट जरूर सबको कर देना कि ये वीडियो कैसा लगा, है ना। और चलिए आज के इस क्लास में तो हम लोग बस इतना ही रखते हैं, लेकिन फिर अगले क्लास में मिलेंगे और आगे की चीज़ों के बारे में बात करेंगे। चलिए जी, धन्यवाद।